Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है क्या? बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में इतना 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 बहुत अच्छा कुछ कर सकें और हमारा नाम रोशन कर सकें। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी, आप सुनेंगे शिप्रा मैम की जबानी। आज हम लोग पढ़ेंगे एक नई चीज़। अगर आप इस टॉपिक के बारे में जो मेरे पीछे लिखा हुआ है ना, उसमें अगर आप एनसीईआरटी खोल के देखोगे ना मेरे लाल, तो ऐसा लगेगा कि भगवान कसम इससे अच्छा तो मर ही जाते अपन, ठीक। पर बिल्कुल डिफिकल्ट फील करने की या बिल्कुल डिफिकल्टी नहीं होगी आपको उसके बाद जब मैं ये पढ़ा दूंगी, ठीक है। देखो एनसीईआरटी क्या है ना, मैंने कल भी आपको बोला था, ये बुक जो है ना, भले ही पन्ने कम हैं पर इसको पढ़ने के लिए मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है, क्योंकि इसकी कुछ लाइनें ना ऐसी लिखी होती है ना कि हमको कभी समझ ही नहीं आती। समझ में आई बात? और जो लोग एनसीईआरटी को डिकोड करने में 100% सक्षम हो जाते हैं, सफल हो जाते हैं, वो नीट में पार लग जाते हैं। ये सबको, ये जो कहानी मैं बायो के लिए बता रही हूँ, ये सारे सब्जेक्ट्स के लिए हैं। समझ में आई बात? फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology तीनों के लिए हैं। आपके नीट में मैक्सिमम सिलेबस आपके एनसीईआरटी से ही आएगा। तो अगर आप उस बुक के चीथड़े उड़ाना सीख जाओगे, उस दिन आपकी नैया पार लग जाएगी मेरे लाल। तो अगर ये टॉपिक जिसका नाम है generation and conduction of nerve impulse, अगर आप देखें अपनी एनसीईआरटी में तो ये बहुत ही क्लिष्ट होगा। क्लिष्ट का मतलब कठिन होता है और आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। घबराइए मत, जब तक हूं मैं आपके साथ कोई नहीं बिगाड़ पाएगा आपकी बात। So let's start with the generation of nerve impulses. Last class में मैंने आपको बॉडी में नर्वस सिस्टम में पाए जाने वाले डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स के बारे में पढ़ाया था, जिसमें मैंने आपको बताया कि सिर्फ न्यूरॉन ही एक सेल ऐसी नहीं है जो सारा काम कर लेती है। There are so many cells which are which are called as supportive cells, जिसमें मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सेल्स बताई। इनको हम न्यूरोग्लियल सेल्स या ग्लियल सेल्स भी कहते हैं और इनके फंक्शंस भी हमने जाने। सो, मेरे ख्याल से आ, कल बहुत सारे बच्चों ने वो लेक्चर देखा और उसे अप्रिशिएट किया, और ये बहुत अच्छी बात है कि जब तक आप पढ़ते रहोगे आपका काम होता रहेगा। आज उसी टॉपिक को हम लोग कंटिन्यूएशन में लेंगे। कंटिन्यूएशन में मतलब उसके आगे की बात पढ़ेंगे कि जब एक न्यूरॉन के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, तो कल मैडम बार बार आप एक शब्द इस्तेमाल कर रही थी, इंपल्स इंपल्स इंपल्स। ये क्या है impulse? What is the impulse? ये क्या होता है? हमको तो आज तक समझ में नहीं आया इंपल्स क्या होता है। आज हम लोग यही सीखेंगे कि एक न्यूरॉन जो होता है वो किस तरीके से सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है। अगर मान लीजिए किसी ने आपके गाल पे चाटा धर दिया है तो आपको कैसे समझ में आया कि चाटा पड़ा है बेटा? कभी-कभी चाटा बहुत तेज होता है तो दांत वांत में भी उसके असर आते हैं। तो इसका मतलब ये कि गाल से लेकर दांत तक के जितने भी न्यूरॉन्स हैं वो सब एक दूसरे को सिग्नल आर पार कर रहे हैं। तो कैसे सिग्नल न्यूरॉन को मिला, कैसे वो दूसरे न्यूरॉन में गया, वो क्या है और किस तरीके से जाता है, आज हम लोग सीखेंगे। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। अगर आप देख रहे होंगे जो मैंने फ्रंट स्लाइडर जीआईएफ लगाया है उसमें आपको ये समझ में आ रहा है कि ये क्या है बेटा, yellow yellow dirty fellow, this is the myelin sheath.
और अगर आप लोगों को लास्ट लेक्चर मेरा याद होगा तो आपको ये कहानी समझ में आई होगी कि जब कभी भी एक्सॉन के ऊपर माइलिन शीथ होता है तो जो सिग्नल होता है वो कूद कूद के ट्रैवल करता है। ट्रैवल कहाँ से? क्योंकि माइलिन शीथ ऊपर चढ़ी रहेगी, कोई कपड़ा पहने रहोगे तो आयन एक्सचेंज ही नहीं होगा। तो आयन एक्सचेंज सिर्फ कहां पर होता है मेरे लाल? जहां पर माइलिन शीथ नहीं होती है। जहां पर माइलिन शीथ नहीं होती है वहां पर आयन एक्सचेंज होता है। और मैंने आपको लास्ट क्लास में सिखाया था कि जहां पर माइलिन शीथ नहीं होती है उसे हम कहते हैं रणबीर कपूर। ये क्या बोला मैडम आपने? नोड्स ऑफ रैनवियर, ठीक है। बहुत सारे लोग उसको रणवीर रणवीर कह के बहुत खुश होते हैं, बेटा वो रैनवियर है, ठीक है। तो नोड्स ऑफ रैनवियर से आप आयन का एक्सचेंज करेंगे, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई सबको? नाउ हमको ये समझना है, बेसिकली हमको ये समझना है कि आयन का एक्सचेंज न्यूरॉन के हम किस पार्ट में कर रहे हैं। ध्यान से देखना, हम लोग आयन का जो एक्सचेंज पढ़ेंगे वो एक्सॉन वाले पार्ट में इस लेक्चर में पढ़ेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको सिखाऊंगी कि जब सिग्नल इस टर्मिनल एंड पे पहुंच जाता है तो वो दूसरे न्यूरॉन को कैसे ट्रांसफर किया जाता है। समझ में आई बात? डन हो गई इतनी बात। अगली बात आप समझें, मान लीजिए, ध्यान से समझना, देखो अब मैं यहाँ पर आपको दूसरी स्लाइड खोल रही हूँ, हालांकि अभी उस दूसरी स्लाइड की जरूरत नहीं है, बट let it be. अब देखो यहाँ पे, अ, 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 चलो देखो ध्यान से, ध्यान से देखना। सपोज that कि ये तुम्हारी एक्सॉन की मेम्ब्रेन है, ठीक है, ध्यान से समझेंगे। ये जो ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, देखो मैं लेबल करने जा रही हूं, ठीक है, ये है एक्सॉन पूरा, ठीक है। ये मान लो क्या है अपना एक्सॉन, ठीक है, ये अपना क्या हो गया मेरे लाल, दिस इज द एक्सॉन. और ये क्या है आपकी एक्सोलेमा, ये क्या है आपकी एक्सोलेमा। समझ में आ गई बात? एक्सोलेमा क्या होती है? जो मेम्ब्रेन एक्सॉन के ऊपर होती है उसे हम एक्सोलेमा कह देते हैं। अब ध्यान से समझना, जो आयन हमको एक्सचेंज करने हैं वो एक्चुअली इसी के अक्रॉस करने हैं। अभी जो लेक्चर आज है, हमें आयन का एक्सचेंज जो है वो इसी एक्सॉन के मेम्ब्रेन के आर पार करना है। अब देखो आयंस को हम बाहर से अंदर ला रहे हैं तो बाहर वाले एनवायरनमेंट को क्या करेंगे? समझो क्या बोल रही हूं मैं, आयंस को बाहर से अंदर लाना है और अंदर से बाहर ले जाना है। तो बाहर क्या है तुम्हारा गार्डन, तुम्हारा किचन क्या है तुम्हारा? तो बाहर जो चीज है, जहां से आयन आ रहा, बॉडी में नर्व के बाहर जो चीजें होती हैं उसको हम क्या कहेंगे? उसे हम कहते हैं बच्चों ECF, एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड। ध्यान समझना, क्या कहते हैं हम उसे? एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड। इसको हम ECF भी कह सकते हैं मेरे लाल। क्या कह सकते हैं इसे हम? ECF, एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड से हम आयंस को अंदर लाते हैं और इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड से आयंस को बाहर ले जाते हैं, ठीक है। इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड से हम आयंस को क्या करते हैं, बाहर की ओर ले जाते हैं। तो ICF का मतलब होता है इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड और ECF का मतलब होता है एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड। समझ में आ गई बात? अब ध्यान से समझना जो मैं कह रही हूं, जब तक जब तक एक्सॉन में कोई सिग्नल नहीं आया है, समझना बात को, जब तक एक्सॉन में कोई सिग्नल नहीं आया है तब तक मेम्ब्रेन आपकी रेस्ट कर रही है, क्योंकि कुछ काम ही नहीं है ना। तो मेम्ब्रेन आपकी क्या कर रही है बच्चों? रेस्ट कर रही है। ये याद रखिएगा, जब तक कोई सिग्नल एक्सॉन पर नहीं आया है तब तक एक्सॉन रेस्ट कर रहा है। ऐसी कंडीशन को मैं कहती हूं पोलराइजेशन या रेस्टिंग स्टेज। समझ में आई बात? रेस्टिंग स्टेज। अभी एक्सॉन को कोई काम नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं आ रहा है, कोई सिग्नल नहीं है, आराम से बैठे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर जैसे ही डेंड्रॉन ने, डेंड्राइट्स ने सिग्नल लिया, साइटॉन को दिया, साइटॉन सबसे पहले क्या करेगा? अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक और चीज सुनाऊं। जब तक मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही है, समझो बात को, जब तक मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही, खाली पीली बैठी हुई है आराम से, तब तक आपको क्या-क्या इसमें दिखाई देगा वो देखिए। और जब हम उसको बदलेंगे, जब हम उसको बदलेंगे तभी सिग्नल ट्रांसमिशन होगा। ध्यान से समझना, जब हम किसी नर्व में सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं तो पता है क्या कर रहे होते हैं आप? आप कुछ नहीं करते, आप बस आयंस को अंदर बाहर अंदर बाहर करते रहते हैं। समझ में आई बात? कब तक आयन को अंदर बाहर करते रहेंगे? जब तक बाहर और अंदर दोनों के आयंस बराबर ना हो जाए। पर अब आप अपने दिमाग से अकल लगाना, क्या हम कभी किसी को बराबर कर सकते हैं? लिविंग सेल में अगर मान लो कि बाहर और अंदर दोनों जगह इंट्रासेलुलर फ्लूइड और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड दोनों में आयंस का नंबर सेम हो जाए, बिल्कुल वो इक्विलिब्रियम को अचीव कर लें, तो मुझे बताइए कि क्या एक्सॉन में सिग्नल का ट्रांसमिशन हो पाएगा? बताओ, जरूरत ही नहीं ना इक्विलिब्रियम, और हम मर जाएंगे। कोई भी बॉडी की सेल होती ही नहीं है जो इक्विलिब्रियम को अचीव कर ले, क्योंकि जिस दिन वो ऐसा करने लगेगी बॉडी जो है टाइट फिश हो जाएगी और आदमी मर जाएगा। तो हमेशा आप लोगों को मैंने ये कहाँ पढ़ाया है, बायोमोलिक्यूल्स में पढ़ाया भी है कि एवरीथिंग जो भी आपके शरीर में हो रहा है ना, वो पता है क्यों है, ताकि बॉडी काम करती रहे। और बॉडी काम क्यों कर रही है पता है? आपकी बॉडी की हर कोशिका काम क्यों कर रही है? क्योंकि उसको जीवित रहना है। समझ में आई बात? लोग कहता है कि ये मरणासन में लेटा था, कुछ नहीं बोला, हम समझ गए कि मर जाएगा। इसका मतलब समझे आप कि वो अपने बॉडी के सैचुरेशन इक्विलिब्रियम स्टेट पर पहुंच चुका है, अब उसके बॉडी की सेल्स को काम ही नहीं करना और वो एक दिन मर जाता है। यहां पर अगर मान लो कि आयंस का कॉन्सेंट्रेशन, जो भी आयंस है, एक्स वाई जेड कुछ भी एक आयन कॉन्सेंट्रेशन है, अगर यहां के आयन का कॉन्सेंट्रेशन यहां के आयन के कॉन्सेंट्रेशन के बराबर हो गया तो आप मरते मर जाओगे।
पर एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन या एक ही न्यूरॉन में सिग्नल का ट्रांसमिशन नहीं कर पाओगे। तो किसी भी सेल में, बॉडी में इक्विलिब्रियम अचीव नहीं हो सकता। जिस दिन इक्विलिब्रियम अचीव हो गया वो सेल डेड हो चुकी है। Done. So everything we are performing in our body to perform the non equilibrium, this is सुनने में वेरी अजीब टाइप का, बट इट इज ट्रूथ। ठीक है, आइए बात को देखते हैं। तो जब तक मेम्ब्रेन खाली फोकट बैठी हुई है, आराम कर रही है, उसमें क्या कहानी है वो अब आपको देखना है। अगर मेम्ब्रेन रेस्ट पर है तो इनर साइड पे, दिस इज द एक्सोलेमा ना, एक्सोलेमा का जो इनर साइड होगा, इधर मैंने एक ही साइड बनाया है ताकि विजिबिलिटी आपको बढ़िया बेहतरीन तरीके की हो सके। तो जब हम बात कर रहे हैं रेस्टिंग स्टेज की, तो एक्सोलेमा के अंदर जानते हो क्या होता है, ध्यान से समझना। एक्सोलेमा के अंदर साइड पर अगर आपको दिख रहा होगा कि minus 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 बना रखा है, ठीक है, अब समझना क्या है। देखो एक्सोलेमा के अंदर माइनस चार्ज बहुत ज्यादा होता है। कितना होता है पता है? माइनस सेवेंटी मिलीवोल्ट। सोचो तुम, जब आपका कोई एक्सॉन, कोई सिग्नल विग्नल नहीं आ रहा है, एक्सॉन एक्सोलेमा कोई काम नहीं कर रही, कोई सिग्नल ट्रांसफर नहीं कर रही है, तो पता है एक्सोलेमा के अंदर साइड पर इतने नेगेटिव चार्जेस होते हैं कि मेम्ब्रेन का जो पोटेंशियल होता है, जो वोल्टेज है, वो माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट होता है, जो कि बहुत ज्यादा है मेम्ब्रेन के लिए। ठीक है, आगे बात करते हैं, एक एक कंसेप्ट क्लियर हो रहा है ना सबको, अब ध्यान समझना ये क्या है। मैडम हमको बताइए कि माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट किसकी वजह से है? भैया नेगेटिव चार्जेस की वजह से। तो नेगेटिव चार्जेस को हम क्या कहते हैं बच्चों? एनायन। क्या कहते हैं बच्चों? एनायन। और पॉजिटिव चार्ज को हम क्या कहते हैं? कैटायन। डन। तो एक्सोलेमा के अंदर माइनस आयंस बहुत सारे हो जाते हैं। और माइनस क्या, माइनस आयन पता है आपको क्या है? ये कुछ नहीं है बेटा, नेगेटिव प्रोटीन्स हैं। क्या है बच्चों? नेगेटिव प्रोटीन्स हैं। ठीक है, एनायन मतलब नेगेटिव प्रोटीन। अब एनायन कैटायन काय को लिखा मैडम? ये मैं आपको बता रही हूं कि मेम्ब्रेन के अंदर एनायन ज्यादा होते हैं, जब कुछ नहीं कर रही मेम्ब्रेन, सोई हुई पड़ी है, मरी जा रही है, ठीक है, तो मेम्ब्रेन के अंदर नेगेटिव ज्यादा है और मेम्ब्रेन के बाहर पॉजिटिव ज्यादा है। तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ बताओ मुझे? मैं ये लिख सकती हूँ कि मेम्ब्रेन के बाहर कैटायन ज्यादा है। ठीक है, ध्यान से समझना, देखो मैं अभी आपको ना इसका एक मोरल बताती हूँ। कैटायन ज्यादा है और मेम्ब्रेन के अंदर एनायन ज्यादा है। डन हो गया, दोनों में अंतर समझ रहे हो ना? जब मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही होती है तो अंदर नेगेटिव ज्यादा होता है, एनायन ज्यादा होते हैं, कैटायन कम, बाहर कैटायन ज्यादा, एनायन कम। ठीक है, इतनी बात समझ में आई आपको? नाउ अब आपको मेरी बात और समझना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि सारा कैटायन जो है वो बाहर ही है और सारे कैटायन जो है वो जो है बाहर की ओर घुसे हुए हैं, अंदर एक भी नहीं है, तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं आप। जब मेम्ब्रेन रेस्ट कर रही होती है, जब उस पर कोई सिग्नल नहीं होता है, तो आपको पता है कि इन कैटायंस में, इन कैटायंस में, कैटायंस कौन से होते हैं जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, ठीक है, हम दो के बारे में बात कर रहे हैं। तो कैटायंस में ध्यान से समझना, जब मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही है तो अंदर K प्लस ज्यादा होता है as compare to Na plus. ये याद रखिएगा आप, K प्लस ज्यादा होता है Na plus के। जब मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही होता है तो बाहर की ओर Na plus ज्यादा होता है as compare to K plus. समझ में आई बात? तो अगर आपको ये लगता है कि सिर्फ और सिर्फ कैटायंस ही हैं अंदर, है ना, मतलब कैटायन सिर्फ बाहर की ओर है, तो ऐसा नहीं है। कुछ कैटायंस जो हैं वो अंदर की ओर भी हैं, पर उसको ओवरकम कौन कर रहे हैं, ये नेगेटिवली चार्ज, क्योंकि नेगेटिव आयन का कॉन्सेंट्रेशन इनसे बहुत ज्यादा है, इसलिए अंदर मेम्ब्रेन नेगेटिव है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई। अब समझो, ये रेस्टिंग स्टेज की कहानी है, जब मेम्ब्रेन कुछ भी नहीं कर रही है, कुछ भी नहीं कर रही है, ठीक है। पर जैसे ही मान लो यहां से कोई इंपल्स आई, ठीक है, डेंड्रॉन ने, इंपल्स का मतलब है सिग्नल, ठीक है, इंपल्स आई, वैसे ही इन आयंस में अंदर बाहर एक्सचेंज होना शुरू हो जाता है। जैसे ही एक्सचेंज होना शुरू हुआ, इसको हम क्या कहते हैं, इंपल्स जनरेशन। क्या कहते हैं इसको हम लोग बच्चों, इंपल्स जनरेशन। समझ में आई बात? क्या कहते हैं इसको हम लोग, क्या, इंपल्स जनरेशन। क्या समझा? अभी आप मेम्ब्रेन आपकी रेस्ट पर है, अभी मेम्ब्रेन में कुछ नहीं हो रहा है, पर जैसे ही ऊपर से सिग्नल नीचे की ओर आया, मतलब एक्सॉन की ओर आया, कहां से आएगा, डेंड्रॉन से साइटॉन, साइटॉन से एक्सॉन, तो ये जो आयन जो है ना, ये अंदर बाहर होने लगते हैं। क्या होंगे मैं बताऊंगी। और फिर वहां पर जनरेशन होगा इंपल्स का, सिग्नल यहां पर भी आएगा, जनरेट होगा सिग्नल, क्योंकि आयन अंदर बाहर हो रहे हैं। फिर सिग्नल जो है एक्सॉन के क्या होगा बताओ मुझे, पूरा यहां से यहां तक आएगा, इसको कहते हैं कंडक्शन ऑफ इंपल्स। फिर वो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में जाएगा, this is called as transmission of impulse. समझे मेरी बात को? जनरेशन ऑफ इंपल्स को हम लोग action poten-, generation of action potential भी कहते हैं। हालांकि मुझे अभी यहाँ नहीं बताना चाहिए क्योंकि अभी मेम्ब्रेन तो रेस्ट पर है, तो अब इसको जाने दो। मेरे बच्चे ये बात समझ गए कि मैडम जब ऊपर से इंपल्स या सिग्नल आएगा तो वो एक्सॉन में आएगा, जो रेस्ट वाली मेम्ब्रेन है जहां बाहर अंदर, अंदर नेगेटिव है बाहर पॉजिटिव है, वो सब तिल मिलाने लगेंगे और आयन का एक्सचेंज होने लगेगा। फर्स्ट स्टेज पर आपकी इंपल्स जनरेट होगी, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होगा और फिर वो आगे की ओर ट्रांसमिट होगा। तो एक्शन पोटेंशियल जनरेट या impulse generation due to the ion exchange की वजह से, ठीक है। और फिर वो आगे जाएगा, this is called as conduction of impulse. फिर वो दूसरे न्यूरॉन में जाएगा, this is called as transmission of impulse.
समझ गए क्या बोला मैंने? So rest points to be remember. Resting में है एक्सॉन मेम्ब्रेन तो अंदर नेगेटिव आयन ज्यादा, बाहर पॉजिटिव आयन ज्यादा। अंदर नेगेटिव आयन क्यों है? क्योंकि वहां पर नेगेटिव प्रोटीन्स बहुत ज्यादा हैं। अंदर भी कुछ पॉजिटिव आयंस हैं जिनका नाम होता है के प्लस। बाहर की ओर जो पॉजिटिव आयंस हैं उनमें Na plus जो है वो ज्यादा है और के प्लस कम है। ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना भैया, इस मेम्ब्रेन्स को, इस मेम्ब्रेन से आप आयंस को एक्सचेंज करेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन अक्रॉस द मेम्ब्रेन में मैं तुमको पढ़ाई है ना कि होते हैं चैनल और पंप। बोलिए, पढ़ाई हूं ना मैं आपको, मैंने आपको पढ़ाया था ना कि भैया अगर आपको कोई चीज मेम्ब्रेन के अक्रॉस ट्रांसफर करनी है तो या तो पैसिव ट्रांसपोर्टेशन हो जाए, अपने आप ही हो जाए, कोई कुछ नहीं चाहिए, पर कुछ स्पेशल मॉलिक्यूल्स को हमें क्या देना पड़ता है, चैनल देना पड़ता है, रास्ता देना पड़ता है। समझ में आई बात? उन्हें हम क्या कहते हैं, चैनल प्रोटीन, ठीक है। और कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें हम एनर्जी देके ट्रांसफर करते हैं, उन्हें कहते हैं पंप। समझे? किसी चीज को अगर हम धक्का मार मार के चल भाग यहां से भाग, तो आपको एनर्जी लगानी पड़ेगी ना। तो ऐसे अगर हम आयंस को ये ऐसे लात मार मार के ट्रांसफर कर रहे हैं तो उस किसके थ्रू ट्रांसफर करते हैं, पंप के थ्रू, एनर्जी देना है। जब एक रास्ता बना देते हैं, भैया तू ऐसे इधर जंगल वंगल से मत जाना, बीच के रास्ते पगडंडी से होते हुए जाना, तो इसका मतलब आपने रास्ता बना दिया, this is called as channel. अगर आप चैनल से कोई चीज ट्रांसफर करते हो तो बेटा एनर्जी कभी नहीं लगती, ठीक है। पर अगर आप पंप के थ्रू कोई चीज ट्रांसफर करोगे ना मेरे लाल, तो आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। डन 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 डन। तो इसका मतलब ये है कि एक्सॉन की मेम्ब्रेन जो है वो हमेशा ऐसी नहीं रहेगी। भैया दुनियादारी में इतने इमोशन होते हैं, रोना, टच, टेस्ट, पेन, प्रेशर, हंसना, रोना, गाना, मरना, ये सब इमोशन ही है, ठीक है। तो ये कैसे फील होंगे अगर ये हमेशा रेस्ट पे ही रहेगी? तो हमको आयन को अंदर बाहर करना है तो हम किसके थ्रू करेंगे, हम करेंगे चैनल और पंप के थ्रू। तो ये कहानी जो ऊपर बनी है, these are nothing, these are the channels and pump, ठीक। दूसरी बात, ये जो टॉपिक अभी मैं आपको पढ़ा रही हूं, जो बच्चा आज की क्लास में समझ गया, अगले दिन अपनी मैडम के ऑनलाइन क्लास में भी वो बच्चा समझा रहा होगा कि आप रुक जाइए, थोड़ा शांत रहिए, हम आपको समझाते हैं। समझ में आ गई बात? इतना स्क्रीनशॉट ले लो पहले जल्दी। चलो बच्चों, अब क्या देखना है कि अब आप ध्यान से समझना मेरी बात, जो नहीं समझेगा मेरी बात गड़बड़ हो जाएगा सारा काम। मेम्ब्रेन के अंदर माइनस सेवेंटी, थोड़ा सा इसको मिटा देती हूँ, मेम्ब्रेन के अंदर माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट है जब मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही है, कोई ट्रांसमिशन नहीं हो रहा है। तो इस पोटेंशियल को हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। क्या कहते हैं इसे हम? रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। डन, इसे हम कहते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। ये आपको याद रखना है, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल।
एनसीईआरटी में दिया हो नहीं दिया हो जाने दो, अभी अभी याद रखो कि जब मेम्ब्रेन कुछ काम नहीं कर रही है तो अंदर माइनस होता है, बाहर पॉजिटिव होता है। माइनस क्यू है क्योंकि नेगेटिव आयंस ज़्यादा हैं और बाहर पॉजिटिव आयंस ज़्यादा हैं। मैंने ये नहीं बोला कि अंदर पॉजिटिव नहीं होंगे, अंदर पॉजिटिव होंगे, कौन से? के प्लस होंगे, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको क्या बोला कि जब इंपल्स जनरेट होती है तो आयंस का एक्सचेंज होता है। तो आयंस का एक्सचेंज किसके थ्रू होगा? या तो पैसिवली हो जाए या तो फैसिलिटेटेड हो जाए। फैसिलिटेटेड मतलब हमने एक पैसेज प्रोवाइड कर दिया जिससे वो जाते रहे। फैसिलिटेटेड कौन से होते हैं? चैनल वाले होते हैं, जो चैनल से जो आयंस जाते हैं। एक होते हैं पंप के थ्रू, जिसमें जिसको आप कहते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट, जिसके लिए आपको एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी, ठीक। अब ध्यान से ध्यान से देखना मेरी, ठीक है, बात। यहाँ पर हमारे पास तीन प्रकार की चीजें, आपको तीन शेप्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये जो चीज है जो येलो और ऑरेंज दिखाई दे रहे हैं, ये क्या क्या है वो मैं आपको बता रही हूँ। ये आपको समझ में आया कि कैटायंस अंदर क्या है, के प्लस वाले क्या है बच्चों ज्यादा और Na प्लस वाले हैं कम। बाहर जो है Na प्लस वाले ज्यादा हैं, के प्लस वाले कम, ठीक है। तो अगर हम चाहते हैं, ध्यान से समझना, तो पहले मैं अलग अलग इसको सारे को थोड़ा सा मैं मिटाना चाहूंगी, इतनी बात आप लोगों ने लिख ली होगी, अब ध्यान से देखना, ठीक है। देखो ध्यान से, ध्यान से देखना है ना। देखो यहाँ से समझ में आ जाएगा मेरे बच्चों को। एक्सोलेमा भी मिटा सकती हूँ ताकि मुझे स्पेस मिले। ओके, ध्यान से देखना, ये जो आपको दो छोटे छोटे डंबल्स लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं ना, ये चैनल्स है, ठीक है। कौन से चैनल हैं? These are the leakage channels, ठीक है। ये कौन से चैनल है मेरे बच्चों? These are the leakage channels. समझ में आई बात? These are the leakage channel, ठीक है। आ, बहुत सारे दोस्त ऐसे होते हैं जो पेट पे अपनी बात पचा जाते हैं, बहुत सारे दोस्त ऐसे होते हैं जो बहुत लीक करने वाले होते हैं, उनको कुछ भी बता दो, उनको ये बता दो कि आज मैंने तीन रोटी खाई, तो उनकी आदत ऐसी होती है ना, वो लीक कर देते हैं, अरे यार वो तीन रोटी खाया है। तो इसका मतलब ये कि लीकेज जिसको करना है ना, वो कंटिन्यूसली लीक करता रहता है। समझ में आ गई बात? तो लीकेज जो चैनल होते हैं ये हमेशा ओपन रहते हैं, ये याद रखना है आपको ये पॉइंट। लीकेज जो चैनल होते हैं मेम्ब्रेन पे अलग अलग टाइप के चैनल्स और पंप प्रेजेंट होते हैं, वो क्या है वो मैं आपको बता रही हूँ। Number one is the leakage channel जो हमेशा ओपन रहते हैं। अब आपको देखना है कि अंदर के प्लस ज्यादा है, बाहर Na प्लस ज्यादा है। अगर आप अंदर के प्लस ज्यादा है तो भैया के प्लस को हमेशा आपको बाहर भेजना है, ठीक है। के प्लस को आपको क्या भेजना है? बाहर भेजना है, और Na प्लस को आपको अंदर लेना है। समझ में आई बात? Na प्लस को क्या लेना है? अंदर लेना है। इसका मतलब ये कि लीकेज चैनल भी हमारे पास कौन से हैं बच्चों? दो टाइप के हैं, एक है के प्लस वाले और एक है Na प्लस वाले, ठीक है। एक है के प्लस वाले और एक है भैया मेरे Na प्लस वाले। के प्लस वाले क्या करते हैं? जो ज्यादा के प्लस है उसको बाहर फेंकते रहते हैं और Na प्लस वाले हमेशा Na प्लस को अंदर लेते रहते हैं। लीकेज चैनल हमेशा ओपन रहते हैं, हमेशा। आगे की बात बताती हूँ फिर मैं।
अब ये जो स्पेशल चैनल बड़े-बड़े डंबल दिख रहे हैं, इन्हें हम पता है क्या कहते हैं, ध्यान से देखते जाइएगा। ये मिटा दूं ना, ठीक है, यहाँ पे मैं बस एक ECF लिख देती हूँ तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। This is the environment ECF, ठीक है। अब ये जो चैनल आपको दिखाई दे रहे हैं, these are the voltage gated channel, ठीक है। ये कैसे चैनल हैं बच्चों? वोल्टेज गेटेड चैनल हैं। समझ में आई बात, कैसे चैनल हैं ये? These are the voltage gated channel, ठीक है। ये वोल्टेज गेटेड चैनल जो है, दे ऑलवेज ओपन्स, ठीक है, ध्यान समझना, ओपन्स इन स्पेसिफिक वोल्टेज, ठीक है, इन द स्पेसिफिक वोल्टेज। समझ में आई बात? ये ऐसे ही नहीं काम करते, ये किसी स्पेसिफिक वोल्टेज पे ही काम करेंगे। समझ में आई बात? ऐसे नहीं ओपन होते ये। इसी तरीके से आप मान लो कि ये K प्लस का वोल्टेज गेटेड चैनल है और ये Na प्लस का वोल्टेज गेटेड चैनल है। ये कब ओपन होते हैं? जब जरूरत होती है, ऐसे नहीं ओपन होते, ठीक है। अब मैं आती हूँ वापस लीकेज चैनल पे। मेरे बच्चों, मेरे लाल, लीकेज चैनल जो होते हैं वो हमेशा आयंस का आदान प्रदान करते ही रहते हैं, करते ही रहते हैं, करते ही रहते हैं। समझ में आई बात? हमेशा वो आयंस का आदान प्रदान करते ही रहते हैं। अब अगर ऐसे आदान प्रदान करते रहे तो भैया एक दिन तो ऐसा आएगा कि भैया अंदर उतने पॉजिटिव हो जाएंगे जितने बाहर हो जाएंगे। और अगर ऐसा हुआ कि बाहर जो है वो कैटायन की नंबर, बाहर के कैटायन की नंबर अंदर के कैटायन के बराबर हो जाएगी। और अगर ऐसा हो गया तो इसका मतलब ये कि मेम्ब्रेन जो है वो बिल्कुल इक्विलिब्रियम में आ गई है। और आपको मैंने बताया कि कभी भी कोई सेल इक्विलिब्रियम में आ ही नहीं सकती, क्योंकि अगर इक्विलिब्रियम में आ गई तो किसी भी आयन को एक्सचेंज होने की जरूरत ही नहीं है, तो इंपल्स कैसे जनरेट होगी बच्चों? समझ में आई बात? सिग्नल कैसे ट्रांसफर होगा ना? इस चीज से बचने के लिए we have pump. We have क्या है बच्चों? पंप। और पंप हमेशा क्या यूटिलाइज करता है? पंप हमेशा एटीपी यूटिलाइज करता है। समझ में आई बात? इस चीज से को कॉम्पनसेट करने के लिए what we have, we have pump. Pump हमेशा क्या यूटिलाइज करता है? एटीपी यूटिलाइज करता है। समझ में आई बात? अब अगर अंदर Na प्लस आए जा रहा, आए जा रहा, आए जा रहा, आए जा रहा है, समझो बात को, अंदर क्या हो रहा है? Na प्लस आए जा रहा है, K प्लस बाहर जाए जा रहा है, तो क्या होगा बोलो? बाहर जो है K प्लस की भरमार हो जाएगी, अंदर Na प्लस की भरमार हो जाएगी। तो इस चीज के लिए हम लोग क्या करते हैं कि जो पंप होता है ना, ये तीन Na प्लस को बाहर भेजता है, ठीक है, और दो K प्लस को अंदर लेता है। देखो लीकी चैनल हमेशा ओपन होते रहेंगे तो K प्लस बाहर ही जाता जाएगा, Na प्लस अंदर ही आता जाएगा, वो कभी नहीं बंद होंगे, वो अपना काम करते रहेंगे।
पर ऐसी कोई विशेष प्रकार की स्थिति अगर है तो पंप जो होते हैं इनका काम ही होता है कॉम्पनसेशन। समझो बात को, पंप का काम क्या है बच्चों? पंप का काम है कॉम्पनसेशन। पंप एक एटीपी खर्च करके, ध्यान से समझना, पंप एक एटीपी खर्च करके, ध्यान समझना, पंप एक एटीपी खर्च करके तीन Na प्लस को बाहर भेज देता है जो अंदर भर चुक भरते जा रहे हैं, और दो K प्लस को अंदर ले लेता है। इसे हम क्या कहते हैं बच्चों? This condition is called as sodium, मैं ब्लैक कलर से लिखूंगी इसको, इसे हम कहते हैं sodium potassium pump, sodium potassium pump. समझ में आई बात? इसको एटीपीएस पंप भी कह सकते हैं, ठीक है। रेस्ट की मेम्ब्रेन है ये, कुछ नहीं हो रहा है अभी, कोई भी सिग्नल कुछ नहीं आ रहा है। जब मैं एक बार रिवाइज कर लेते हैं resting membrane, then will goes to the depolarisation, ठीक है। देखो पोलराइजेशन का मतलब होता है पोल्स डेवलप करना, यहाँ पे पोल डेवलप हो रहा है। जब मेम्ब्रेन कुछ नहीं कर रही है तो अंदर नेगेटिव चार्ज होता है और पोटेंशियल कितना होता है, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। इसको कहते हैं रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। तो आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए जब एक्सॉन में कुछ चीज, कोई सिग्नल ट्रांसफर नहीं हो रहा है तो अंदर कितना, मेम्ब्रेन के अंदर कितना वोल्टेज है, आपको बताना पड़ेगा minus seventy milli volt. This is called as resting membrane potential. Okay, ऐसी कंडीशन में, ठीक, जब कुछ नहीं हो रहा है, ठीक, तो सबसे पहले हम ये बात करें कि क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि अंदर नेगेटिव आयंस ज़्यादा है, मतलब नेगेटिव प्रोटीन्स ज़्यादा हैं, पर इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं रहेगा, बस number of anions are more than the cation. कौन सा कैटायन अंदर रहता है? अंदर रहते हैं के प्लस ज़्यादा और Na प्लस कम, बाहर होते हैं Na प्लस ज़्यादा और के प्लस कम। ये याद रखना, जो यहाँ भूल जाओगे तो सारा कंसेप्ट जो है कचरे के डिब्बे में चला जाएगा। Okay, we have different types of channels and proteins so that we can transfer the ions. अगर हम आयंस को ट्रांसफर करेंगे तभी तो इंपल्स जनरेट होगी, नहीं तो अभी तो सब सोए हैं, कुछ नहीं हो रहा है। So we have leakage channel जो हमेशा K प्लस को बाहर फेंकते रहते हैं, Na प्लस को अंदर फेंकते रहते हैं। पर अगर ऐसी कंडीशन होती रही तो अंदर Na प्लस भरता ही जाएगा। एक समय ऐसा आएगा कि Na प्लस K प्लस दोनों का नंबर बराबर हो जाएगा, और एक दिन ऐसा आएगा कि इक्विलिब्रियम आ जाएगा, आदमी मर जाएगा। तो we have pump, pump compensation का काम करता है, वो एनर्जी का इस्तेमाल करके तीन Na प्लस को बाहर भेज देता है और दो K प्लस को अंदर ले लेता है एक एटीपी खर्च करके। And we have voltage gated channel. Voltage gated नाम से ही उसका काम करे है, काम बड़े बदनाम है। वोल्टेज गेटेड चैनल हमेशा तब ओपन होते हैं जब एक स्पेसिफिक वोल्टेज है। देखो बेटा, आदमी को, आदमी अपने दरवाजे कब खोलता है? जब उसको समझ में आएगा दोस्त है, उसको पता है दुश्मन आया तो काय को खोलेगा। तो वोल्टेज गेटेड जो चैनल्स होते हैं ये बेसिकली तब ओपन होते हैं जब हमें depolarisation शुरू करना है या हमें इंपल्स को ट्रांसमिट करना है या जनरेट करना है। डन हो गया, इतनी बात समझ में आई। इसका स्क्रीनशॉट ले लो अब आप।
तो ये हुआ पोलराइजेशन। पोलराइजेशन में क्या कहानी देख रहे हैं आप कि ये कहानी चलती रहेगी। मैडम कि पोलराइजेशन में लीकी चैनल चलते रहेंगे? जी हाँ, जी हाँ। अगर आपको लगे ये लीकी चैनल ना, पोलराइजेशन हो, depolarisation हो, कुछ भी हो, लीकी चैनल हमेशा ओपन रहते हैं। पर लीकी चैनल हमेशा ओपन रहेंगे तो इक्विलिब्रियम का स्टेट आ सकता है, तो उसको हमेशा कॉम्पनसेट करने के लिए पंप चालू रहता है कि बेटा तुम ज्यादा उड़ी में मत चलो, जो है तुमको बैलेंस करने के लिए हमें। तो if we are doing nothing, हम सो रहे हैं आराम से, तो भी आपकी मेम्ब्रेन में लीकी चैनल आयंस को अंदर बाहर कर रहे हैं और पंप चालू है। समझ गए? चलो अब मैं polarisation is done. Membrane resting में क्या था? चैनल प्रोटीन्स बंद हैं, कौन से? वोल्टेज गेटेड चैनल प्रोटीन बंद हैं, लीकी चैनल्स ओपन हैं और लीकेज वाले चैनल ओपन हैं और पंप भी ओपन है, ठीक। पर ऐसी कंडीशन में नेगेटिव है मेम्ब्रेन अंदर, बाहर पॉजिटिव है, minus seventy milli volt resting membrane potential है। नाउ अब हम लोग बात करते हैं second stage which is which is the depolarisation. मेरे बच्चों ध्यान से समझना, second stage which is the depolarisation, ठीक है। ओके, पोलराइजेशन हो गया है। अब हम लोग बात करेंगे depolarisation के बारे में। Now let me divide the membrane into two parts. This is the A part, this is the A part and this is the B part. Depolarisation बना रही हूँ, पढ़ा रही हूँ मैं आपको, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगी कि नर्व इंपल्स कैसे जनरेट होती है। समझ में आ गई बात? अब ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे, क्या बोला मैंने आपको, ध्यान से समझते जाइएगा। So here what we have, ध्यान से देखना, here we what we have, we have voltage gated channels, ठीक है, इजंट इट? हमारे पास यहाँ पर क्या है, वोल्टेज गेटेड चैनल्स हैं। यहाँ पर हमारे पास क्या था बच्चों, यहाँ पर हमारे पास थे लीकेज चैनल्स, जो कि सोडियम और पोटेशियम के माने जाते हैं। ये पढ़ा हम लोगों ने, जो कि किसके माने जाते हैं बच्चों, जो कि सोडियम और पोटेशियम के माने जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं इस तरीके से बना रही हूँ, ठीक है, ध्यान से देखते जाइएगा जो बोल रही हूँ मैं। यहाँ पर भी सेम चीज बना लेती हूँ। ये क्या है, लीकेज चैनल है, ठीक है, और हम्म, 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 ठीक, और ये दो लीकेज चैनल, एक सोडियम के लिए एक पोटेशियम के लिए, ठीक है। इस जगह पर we can also draw the pump, ठीक है, यहाँ पर भी हम पंप को ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक। ओके, आगे देखते हैं यहाँ पर क्या बने बनाए थे मैंने, किसी और कलर से ले लेती हूँ मैं, कोई टेंशन होना नहीं चाहिए है, पर ठीक है कोई बात नहीं। अब यहाँ पर मेरे पास क्या थे, वोल्टेज गेटेड चैनल्स, ठीक है। यहाँ पर मेरे पास क्या है, दो वोल्टेज गेटेड चैनल्स हैं, जिनको मैं अलग अलग कलर से, वहां पे दो दो बनाए, यहाँ पे एक एक बना लेती हूँ, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। वोल्टेज गेटेड चैनल्स, ठीक है, ध्यान से देखते जाना मेरी बात को, ठीक। चलो ओके, ये बन गया मेरी कहानी। अब ध्यान से समझना। अब मैं बात कर रही हूँ depolarisation की बच्चों, ठीक है। I am going to talk about the depolarisation. Depolarisation का मतलब क्या होता है, देखो जैसे ही जैसे ही कोई इंपल्स आई, ठीक है, ये क्या है अपना, दिस इज द ECF, और ये क्या है अपना ICF, इंट्रासेलुलर फ्लूइड। जैसे ही कोई इंपल्स डेंड्रॉन से, साइटॉन से एक्सॉन की ओर आई आई, ठीक है, तो ये तिलमिलाया, ये कोई काम करेगा। वो क्या काम करेगा वो मैं अब आपको समझाने वाली हूँ, ध्यान से देखना। जैसे ही जैसे ही इंपल्स आई वैसे ही सबसे पहले this voltage gated channel will close. समझ गए? लीकी चैनल का कोई अस्तित्व नहीं है, वो हमेशा क्या करेंगे, सोडियम को अंदर लाते रहेंगे और Na प्लस को बाहर भेजते रहेंगे, उनका कोई काम नहीं है, बस यही काम है, ठीक है। वो हमेशा ओपन रहेंगे, उनके साथ कुछ नहीं कर सकते आप। तो मैंने आपको क्या बताया कि जैसे ही इंपल्स आएगी सबसे पहले वोल्टेज गेटेड चैनल बंद हो जाएगा। अगर voltage gated channel voltage gated channel बोल रही हूं मैं, this pump, sodium potassium pump, sorry sorry sorry, ठीक है, this sodium potassium pump will close. Voltage gated channel नहीं है वो पंप। जैसे ही सिग्नल आएगा वैसे ही ये सोडियम पोटेशियम पंप क्लोज हो जाएगा, ठीक। पंप क्लोज हो गया बेटा, पंप क्लोज हो गया तो कोई रेगुलेट करने वाला बचा ही नहीं है, नहीं बचा, तो सोडियम आयन अंदर आते जा रहे हैं लीकेज चैनल से, ठीक। अब क्या होगा, यहां पर स्टार्टिंग में क्या था, पहले मेम्ब्रेन जब रेस्टिंग पे थी तो हमने क्या देखा, मेम्ब्रेन जब रेस्ट पे थी तो बाहर अंदर नेगेटिव था, बाहर पॉजिटिव था और माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पोटेंशियल था, वोल्टेज था। अब धीरे धीरे leaky channel sodium potassium pump को आपने बंद कर दिया तो कोई रेगुलेशन नहीं बचा, नहीं तो वो क्या कर रहा था कि तीन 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 सोडियम को भेजता जा रहा था बाहर, तो कॉम्पनसेशन चालू था, पर इसको आपने बंद कर दिया है। अगर आपने इसको बंद कर दिया है तो सोडियम लीकी चैनल से अंदर आते जा रहे हैं, उनको कुछ नहीं है, ठीक है। आई बात समझ में? अब यहां पर आपको एक और कहानी समझनी है। ये जो भी ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है, यहां पर जो भी ट्रांसपोर्टेशन आयंस का हो रहा है, it is a facilitated diffusion. या मैं आपको सीधी बात बताती हूं, ये जो भी ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है it is along with the concentration. हम लोग यहां पर ध्यान समझना, यह जो भी ट्रांसपोर्टेशन चैनल्स कर रहे हैं ना, ये channels along with the concentration कर रहे हैं, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की ओर। कभी आपने सोचा है कि सोडियम हमेशा बाहर से अंदर की ओर ही क्यों आता है? क्योंकि बाहर सोडियम का अमाउंट बहुत ज्यादा है इसलिए अंदर की ओर आता है। पोटेशियम हमेशा अंदर से बाहर की ओर क्यों जाता है? क्योंकि बाहर पोटेशियम कम है। जब कभी हमें उल्टा करना पड़े, आपको ऐसा लगता है कि आप सोडियम बहुत अंदर ला लेंगे तो हम बाहर कम कर देंगे अंदर ज्यादा, ऐसा कभी नहीं होता, क्योंकि बाहर सोडियम बहुत ही ज्यादा है।
पर अब हमें अगर सोडियम को बाहर निकालना तो हमें एनर्जी खर्च करनी पड़ रही है ना, that is why we are using the pump ना, समझ में आई बात। पर अगर pump is exception for the compensation, पर बाकी सारे channel along with the concentration he move करते रहेंगे। सोडियम हमेशा बाहर ज्यादा होता है, चाहे तुम कितना भी डाल लो अंदर बच्चों। समझ में आ गई बात, इतनी बात आपको क्लियर हो गई। अब ध्यान से समझना। So what we have learn, uh, till now कि हमेशा आयंस का फ्लो कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के अलोंग होता है, हायर कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की ओर। पर अगर हमेशा ऐसा होता रहा तो इक्विलिब्रियम स्टेट आने का चांस है, इसलिए we have some pumps to compensate the ions. इसलिए आप सोडियम बाहर तो ज़्यादा ही है, अब तुम बाहर में और सोडियम मिला दोगे तो तुमको एनर्जी लगानी पड़ेगी कि नहीं लगानी पड़ेगी, तुमको उसको बाहर भेजने के लिए थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा? बोलो मेरी बात सही है कि नहीं सही है? इसलिए तुम यहाँ पे एटीपी खर्च करते हो। तो पंप, अच्छा ये जो भी ट्रांसपोर्टेशन आप पढ़ रहे हैं ना, आयंस का आदान प्रदान, ये सब फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन है। Facilitated is a type of passive diffusion. एक मैंने आपको बताया था कि अपने आप कोई चैनल वैनल नहीं चाहिए, यहाँ पर इन चैनल से आप आयंस को ट्रांसपोर्ट करने के लिए पंप से दे रहे हो, पर यहाँ पर पंप क्यों कर रहे हैं? कॉम्पनसेशन लिए। नॉर्मली तो along with the concentration gradient ion flow हो रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ये बात समझनी जरूरी है कि चैनल से जब हम कोई आयन ट्रांसपोर्ट करते हैं तो वहां पे एनर्जी नहीं लगती, और क्योंकि हम उसको फैसिलिटेट कर रहे हैं, उसको हेल्प कर रहे हैं अंदर बाहर करने के लिए, तो हमने फैसिलिटेट किया उसको, इसलिए फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्टेशन है, पर इसमें एनर्जी नहीं लगेगी। This is called as facilitated diffusion. ये सारी कहानी जो हो रही है डिफ्यूजन के माध्यम से हो रही है, आयन का एक्सचेंज डिफ्यूजन से ही हो रहा है, हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन की ओर। ठीक है, आगे आइए, इतनी बात मैंने आपको समझा दी। तो सोडियम सबसे पहले जब इंपल्स आएगी, ठीक है, तो होगा क्या? होगा ये कि ये सोडियम पोटेशियम पंप जो है वो बंद हो जाएगा। सोडियम पोटेशियम पंप क्या कर रहा था? तीन सोडियम को बाहर भेज रहा था, दो के प्लस को अंदर ले रहा था। तो बाहर जल्दी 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 वो सोडियम भेजते जा रहा था, तो बाहर मेम्ब्रेन ज्यादा पॉजिटिव थी, अंदर कम पोटेशियम ले रहा था, तो इसलिए मेम्ब्रेन अंदर कम पॉजिटिव थी। अब क्या हुआ कि हमने इसको बंद कर दिया। अब अगर हमने इसको बंद कर दिया तो होगा क्या कि Na plus अंदर आने लगेंगे। अगर Na plus अंदर आने लगेंगे तो जो पोटेंशियल आपको माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट लग रहा था, क्योंकि अंदर माइनस चार्ज ज्यादा था, वो धीरे धीरे प्लस होने लगेगा। होने लगेगा कि नहीं होने लगेगा? अब जब माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से जब आप प्लस थर्टी मिली वोल्ट पोटेंशियल पे आ गए, ठीक, तो क्या होगा पता है आपको? ध्यान से समझना, या ऐसा समझते हैं हम, ऐसा धीरे धीरे Na plus अंदर आने लगेगा। अब Na plus अंदर आने लगेगा तो अंदर पॉजिटिव चार्जेस जो होंगे वो क्या होने लगेंगे? इंक्रीज। बोलो, अभी ये सारे गेट क्या हैं? ध्यान समझो, अभी ये सारे गेट क्या हैं बच्चों? ये सारे गेट हैं क्लोज, ठीक है, all the gates are close, isn't it? ये सारे गेट क्या हैं? क्लोज हैं।
ठीक है, ओके। ये बी वाले पार्ट के नर्व के दूसरे हिस्से के, तो ये चालू है, मतलब Na प्लस को ये बाहर भेज रहा है और K प्लस को ये अंदर ले रहा है। लीकी चैनल्स भी चालू हैं, ये Na प्लस के नहीं, ये K प्लस का था, है ना। लीकी चैनल्स भी चालू हैं तो K प्लस को बाहर भेज रहे हैं और Na प्लस को अंदर ले रहे हैं। ये दूसरे पार्ट की है। अभी हम इस पार्ट के बारे में बात कर रहे हैं। तो वोल्टेज ये वाले जो हैं ये किसका है, मान लो ये मान लो Na प्लस का है, ठीक है, ये किसका है, K प्लस का है, ठीक। जब Na लीकी चैनल तो चालू ही है, लीकेज वाले चैनल तो चालू है, तो Na प्लस धीरे धीरे बढ़ने लगेगा अंदर की ओर। जैसे ही Na प्लस अंदर धीरे धीरे बढ़ने लगेगा तो होगा क्या, इसको हमने बंद कर दिया तो Na प्लस बाहर जा नहीं पा रहा और ऊपर से अंदर और आ रहा है, तो मेम्ब्रेन धीरे धीरे नेगेटिव से क्या होने लगेगी, पॉजिटिव। धीरे धीरे नेगेटिव से क्या होने लगेगी, पॉजिटिव। जैसे ही मेम्ब्रेन नेगेटिव पोटेंशियल से पॉजिटिव पोटेंशियल होगी, वैसे ही ये जो आपका सोडियम गेटेड चैनल है, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल है, ये ओपन हो जाएगा। समझ में आई बात? और सोडियम आयन जो है वो अंदर की ओर आना शुरू हो जाएंगे, पर still still K plus channel is closed, ठीक है, क्योंकि K प्लस चैनल के साथ परेशानी ये है ना कि ये तो आसानी से ओपन नहीं होता, और ओपन हो जाता है ना तो बहुत देर तक क्लोज नहीं होता। समझ गए? ये याद रखना तुम लोग, क्योंकि अभी ये काम आएगा। सो, हमने ये देखा, अब के Na प्लस अंदर आने लगे, तो क्या देखा आपने बच्चों कि ए वाला पार्ट अंदर से पॉजिटिव हो गया, ठीक है, ए वाला पार्ट अंदर से पॉजिटिव हो गया और बाहर से नेगेटिव हो गया। कारण क्यों हुआ? क्योंकि with respect to the membrane अंदर पॉजिटिव चार्जेस ज्यादा हो गए और बाहर पॉजिटिव चार्जेस कम हुए। समझ गए? मेम्ब्रेन अंदर नेगेटिव हो गई, ए, बाहर नेगेटिव हो गई, ठीक, ये समझ गए। यहां पर आपका वोल्टेज कन्वर्ट हो जाएगा माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से प्लस थर्टी मिली वोल्ट। आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया होगा पर जाने दीजिए। यहां पर सबसे पहले आपने आयंस को चेंज किया, ठीक है, सबसे पहले पूरे एक्सॉन के फर्स्ट पार्ट में आपने आयनों के आदान प्रदान से कुछ एक्शन किया, तो इसलिए हम इसे कहते हैं जनरेशन ऑफ एक्शन पोटेंशियल। क्या कहते हैं हम लोग इसको? हम इसे कहते हैं जनरेशन ऑफ एक्शन पोटेंशियल। क्या कहते हैं? जनरेशन ऑफ एक्शन पोटेंशियल, या इसी को आप एक्शन पोटेंशियल भी कह सकते हैं। जब सबसे पहली बार इंपल्स आई और ये सारी कहानी होने की वजह से मेम्ब्रेन अंदर पॉजिटिव और बाहर नेगेटिव हो गई। पॉजिटिव क्यों हुई? क्योंकि पंप बंद हो गया और जो ये सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल था, वोल्टेज गेटेड चैनल अब आपको समझ में आया क्यों कहते हैं, जैसे जैसे वोल्टेज पॉजिटिव की ओर बढ़ता जाएगा ये अपने आप ओपन हो जाएंगे और Na plus को ये और अंदर लाने लगेंगे, तो मेम्ब्रेन क्या होगा, अंदर पॉजिटिव हो जाएगी, और अगर अंदर पॉजिटिव तो बाहर नेगेटिव होगी। समझ में आई बात? तो this is the generation of action potential, या इसको मैं और क्या कह सकती हूँ, जनरेशन ऑफ इंपल्सेस। समझ में आई बात? तो हमने इंपल्स को जनरेट कर लिया है by the exchange of sodium ions. ठीक है, हमने सोडियम आयन को बाहर से अंदर लाके बाहर ए पार्ट में मेम्ब्रेन को अंदर से पॉजिटिव कर लिया है। एक और बात समझिए, अगर आपको लगता है कि ये तो मैंने एक भी बनाया, ऐसे बहुत सारे पार्ट हो सकते हैं एक्सॉन के, अगर आपको ये लगता है कि सारे पार्ट में एक ही कहानी चल रही होगी तो ये बहुत ही बड़ी गलतफहमी में हो आप। हमेशा जो इंपल्स जनरेट हो गई, अब यही वाली इंपल्स इस पार्ट में जाएगी और ये वाला पार्ट फिर से रेस्ट पे आ जाएगा, फिर ये वाली जो इंपल्स है जो यहाँ पहुंच गई अब वो नेक्स्ट में जाएगी और ये वाला पार्ट रेस्ट में आ जाएगा। तो कभी भी पूरी मेम्ब्रेन एक साथ रिपोलराइज्ड या डीपोलराइज्ड नहीं होती। समझ गए? अब ए पार्ट क्या हो गया है, डीपोलराइज्ड हो गया है, ठीक है, पर बी पार्ट अभी भी क्या है बच्चों, बी पार्ट तो अभी भी, बी पार्ट तो अभी भी क्या है बच्चों, पोलराइज्ड है। पोलराइज्ड का मतलब क्या है कि अभी भी, अच्छा इसको मैं depolarisation क्यों कहती हूँ, क्योंकि यहाँ पर पोल्स रिवर्स हो गए, पहले अंदर नेगेटिव था बाहर पॉजिटिव था तो पोलराइज्ड, अब हमने पोल्स रिवर्स कर दिए, ठीक है, पोल्स में प्लस अंदर ले गए माइनस बाहर ले आए। क्यों ले गए, प्लस अंदर क्यों हो गया, क्योंकि Na plus बहुत सारे आ गए थे। क्यों? क्योंकि Na plus voltage gated channel open हो गया। वोल्टेज गेटेड चैनल कब ओपन हुआ, जब हम जब हम पंप को बंद कर दिए थे, इंपल्स आ गई थी और लीकी चैनल से सोडियम आयंस जो हैं जल्दी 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 अंदर आए जा रहे थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखना। पोलराइज्ड की पोलराइज्ड की बात करूंगी अब मैं। ओह शिट, ठीक, ध्यान से देखना। बी पार्ट अभी भी पोलराइज्ड है, मतलब इसमें पंप जो है वो चालू है, पंप चालू है, लीकी चैनल्स भी क्या हैं बच्चों, चालू हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पर सोडियम और पोटेशियम दोनों वोल्टेज गेटेड चैनल क्या है, क्लोज्ड, क्लोज्ड। ऐसी कंडीशन में अंदर क्या होता है, नेगेटिव, और बाहर क्या होता है बच्चों, बाहर क्या होता है, यहां पर मैं थोड़ा नीचे लिख देती हूँ, ये पोलराइज्ड कंडीशन है, ठीक है। बाहर क्या होता है, पॉजिटिव, बाहर क्या होता है, पॉजिटिव, ठीक। अब आप ध्यान से समझना, ठीक, ओके, ध्यान से समझना क्या बोल रही हूं मैं। <clears throat> अब यहां पर एनसीईआरटी में आपको इंपल्स को हम क्या कहते हैं? इंपल्स को हम कहते हैं करंट। भाई यहाँ पर इंपल्स करंट जनरेट हो गया है, बिजली दौड़ गई है, अब बिजली आगे बढ़ेगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? तो इंपल्स को हम करंट बोल देते हैं। करंट का फ्लो ध्यान से समझना बच्चों, है करंट का फ्लो हमेशा इस डायरेक्शन में ही होगा। ये देखो, करंट का फ्लो हमेशा इस डायरेक्शन में ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि करंट जो है, करंट हमेशा कैसे जाएगा? ए से बी की ओर। हमेशा करंट पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर जाता है। तो करंट जो इंपल्स आएगी वो क्या होगा? वो क्या होगा? यहां से यहां आएगा। समझ में आ गई बात? पर यहां पर करंट कैसा जाएगा? यहां पर करंट कैसा जाएगा? ऐसा। समझ गए? यहां पर करंट कैसा जाएगा? ऐसा। ठीक है, बी टू ए। तो मैडम क्या इधर से इधर भी इंपल्स जनरेट होगी? नो नो, ये तो मैं तुम्हें ये बता रही हूँ जो आपके एनसीईआरटी कहती करंट करंट करंट, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया करंट का फ्लो हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर होगा, इट जस्ट अ कंसेप्ट। तो यहाँ पर करंट का फ्लो कहाँ से कहाँ की ओर हो रहा है? यहाँ से यहाँ की ओर हो रहा है। अब ध्यान से समझना, ये जो करंट है ये क्या है पता तुमको? ये जो करंट का फ्लो है, ध्यान से समझना, मैं आपको यहाँ पर समझती देखो बताती हूँ। <clears throat> करंट का फ्लो कहाँ से कहाँ की ओर हो रहा है? करंट का फ्लो कहाँ से कहाँ की ओर हो रहा है? ए से बी की ओर, हम ऐसा भी मान रहे हैं, ठीक। ए से बी की ओर हो रहा है, इसका मतलब पता है क्या हुआ? करंट का फ्लो हो रहा है, इसका मतलब ये है कि बी को स्टिमुलस मिल गया है, बी को स्टिमुलस मिल गया है। करंट ये बताता है कि बी को स्टिमुलस मिल चुका है, अब तुम आगे इस स्टिमुलस को ट्रांसफर करो, ठीक है। तो करंट का फ्लो हमेशा इस डायरेक्शन में क्यों हो रहा है बच्चों? ताकि आ गए। तो करंट का फ्लो हमेशा इस डायरेक्शन में क्यों हो रहा है? ताकि स्टिमुलस मिलते ही ये तुरंत मेम्ब्रेन जो बी वाले डीपोलराइज्ड है ये फिर से जो पोलराइज्ड है वो डीपोलराइज हो सके। फिर से सुनो, ए से बी की ओर करंट क्यों फ्लो हो रहा है? क्योंकि पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर करंट फ्लो होता है, ठीक है। अब ए से बी की ओर जब करंट फ्लो हुआ तो इसको ये स्टिमुलस मिला, वो स्टिमुलस जो हम लेके आ रहे हैं, इसको ये स्टिमुलस मिला कि भैया ऐसा है कि तुम अब अपने आप को डीपोलराइज्ड करो। यहां पर करंट बी से ए की ओर फ्लो हो रहा है तो इसे ये स्टिमुलस मिला कि तुम वापस से रिपोलराइज्ड हो जाओ। समझ में आई बात? करंट क्या है? करंट स्टिमुलस है जो ये बताता है कि बी वाले पार्ट को क्या करना है और ए वाले पार्ट को क्या करना है। जब करंट ए से बी डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो वो ये बता रहा है कि तुम्हें अब डीपो, डीपोलराइज्ड होना है। जब करंट बी से ए की ओर फ्लो हो रहा है तो वो ए को बता रहा है कि तुम अभी रिपोलराइज्ड होना है क्योंकि स्टिमुलस तुम्हारा कहाँ पहुंच चुका है, बी वाले पार्ट में पहुंच चुका है। स्क्रीनशॉट ले लो, दिस इज द depolarisation. समझ में आ रहा है ना बात क्या बोल रही हूं मैं, कि अंदर मेम्ब्रेन पॉजिटिव हो गई, करंट का फ्लो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया। लो फिर मैं आगे और एक्सप्लेन करती हूँ।
अब ये हम समझ गए कि ए पार्ट में इंपल्स जनरेट हुई है। क्यों जनरेट हुई है? क्योंकि वोल्टेज माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से क्यों, क्यों जनरेट हुई? क्योंकि अंदर पॉजिटिव हो गया, इसकी वजह से वोल्टेज माइनस सेवेंटी से प्लस थर्टी हो गया और यहाँ पर पंप बंद हो गए हैं, ठीक है। इंपल्स जनरेट हो गई और अब इंपल्स जनरेट हो गई है, सिग्नल जनरेट हो गया है यहाँ पे, अब वो ट्रांसमिट होगा। अब हमेशा करंट कहाँ से कहाँ की ओर होता है? प्लस से माइनस की ओर, तो करंट यहाँ से यहाँ फ्लो हो रहा है। Current is a stimulus. Current वो बताता है कि भैया ऐसा है कि अब मैं तुम्हें सिग्नल दे रहा हूँ तो तुम जो है तो डीपोलराइज्ड हो और मैं फिर रिपोलराइज्ड होऊंगा, फिर से पोलराइज्ड होऊंगा। और यहाँ पर नीचे से बाहर की ओर क्या हो रहा है? करंट बी से ए की ओर हो रहा है। तो हमें ये मेम्ब्रेन बता रही है इसको कि भैया मैं हो जाऊंगी, तू तो अपना काम कर, तू तो भैया वापस से पोलराइज्ड हो जा। समझ गए? अब देखो ध्यान से देखते जाना। अब करंट यहां से यहां की ओर फ्लो हुआ, देखते हैं depolarisation जो है, वेव जो है, ध्यान समझते जाना ना क्या बोल रही हूं मैं। ओके, अब ये है ए, ये है बी, ऐसे नहीं लिखती, ये है ए, ये है बी, ठीक। अब यहां से यहां की ओर इंपल्स पहुंच चुकी है, यहां से यहां की ओर इंपल्स पहुंच चुकी है, ठीक। जब यहां से यहां की ओर इंपल्स पहुंच गई है बेटा, तो अंदर ये कहानी अभी मैं बताती हूँ अंदर का क्या होगा, अभी तुम छोड़ो इसको, ठीक है। depolarisation और आगे एक्सप्लेन करती हूँ कि बी वाले का क्या हाल हुआ। यहाँ तो ए से बी में आया तो बी वाले का क्या हाल हुआ अब, ठीक है ना। <clears throat> तो अब यहाँ पर क्या क्या एक एक चीज बनाएंगे हम, हम कोई भी चीज छोड़ेंगे नहीं। यहाँ पर क्या था? पंप था, ठीक है। यहाँ पर क्या थे? लीकी चैनल्स थे, ठीक है। छोटे छोटे बनाती हूँ, बड़े बड़े बड़े, ओह ठीक, देखना ध्यान से देखना ना। यहाँ पर क्या थे? लीकी चैनल्स थे। मैं थोड़े एक एक कलर के बना देती हूँ तो थोड़ा सा समझ में आएगा, ठीक है। These are the leaky channels, ठीक है। ये क्या थे भैया? ये क्या थे? ये थे, ध्यान से देखना, ये थे, अलग कलर से बनाती हूँ उसको, है ना, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा तुम्हें, ठीक। ये थे सोडियम पोटेशियम पंप। इसको भी एक मुझे अलग कलर से बनाना पड़ेगा, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा, और कंफ्यूजन हो जाएगा तो समझ में नहीं आएगा, समझ में नहीं आएगा तो तुम लोग मुझे ही बोलेगा। चलो ध्यान से देखना। <clears throat> अब इंपल्स ए से कहाँ पहुंच गए? बी की ओर, ठीक। इंपल्स क्या हो गई बेटा? ए से कहाँ पहुंच गए? बी की ओर। जब ए से बी की ओर हो गई तो सेम कहानी रिपीट करना है। पंप जो पंप है वो क्या होगा सबसे पहले, पंप क्या होगा बोलो मुझे, क्लोज। पंप क्या होगा, क्लोज। Na प्लस अंदर आते रहेंगे, K प्लस बाहर जाते रहेंगे, sodium voltage gate channel open हो जाएगा और Na प्लस जो है अंदर आते रहेंगे, जबकि K plus voltage gated channel अभी भी क्लोज ही रहेगा। ठीक है, अब यहाँ पर जो है ध्यान समझना, यहाँ पर अब अंदर मेम्ब्रेन कैसी हो गई, पॉजिटिव, सेम वैसी पॉजिटिव, और बाहर की ओर कैसी हो गई, नेगेटिव। समझ में आ गई? तो पहले स्टेप में हमने ये सीखा कि इंपल्स जनरेट कैसी हुई, ठीक है। दूसरे स्टेप में हमने ये देखा कि इंपल्स हमने ए से बी की ओर कंडक्ट कैसे की, ठीक है। सो ये जो कहानी है, this is the conduction of impulse, conduction of impulse, impulse across axolemma. समझ में आई बात? ये क्या है बच्चों, पहले स्टेप, ध्यान समझते जाना तो कंफ्यूजन हो जाएगा। इसमें हमने सीखा कि इंपल्स जनरेट कैसे होती है, इसमें हमने सीखा कि इंपल्स एक जगह से दूसरी जगह जाती कैसे है, ठीक है। ऐसे ही फिर ये क्या होगी, ये वाली इंपल्स जो है फिर ये कहाँ चली जाएगी, सी वाले पार्ट में, ठीक। पर अगर इंपल्स ए से बी में आ गई तो मैडम ए का क्या होगा, ठीक है, तो ए का क्या होगा आइए जानते हैं, ध्यान से देखना। अब हम लोग पढ़ेंगे रिपोलराइजेशन, ठीक है, मैं इसको री लिखूंगी, ठीक है, दिस इज द रिपोलराइजेशन, ध्यान से देखना। अब हमारी जो इंपल्स थी, ध्यान से देखना, मैं यहाँ पे बहुत बड़े बड़े से बना देती हूँ। हमारी इंपल्स ए से बी की ओर आ गई, ए से बी की ओर आ गई, जिससे अंदर ये पॉजिटिव हो गया और ये नेगेटिव हो गया, ठीक। अब यहाँ क्या हुआ वो अब आपको देखना है, ठीक है, ध्यान से देखो, ठीक, ध्यान से देखना। सबसे पहले I am going to draw the channel, ठीक है, ये क्या बना रही हूं मैं, चैनल, वोल्टेज गेटेड चैनल। ये किसका है, Na, ये किसका है, Na प्लस का, और ये किसका है, K प्लस का। एक एक चीज बनाओ ना, कोई टेंशन थोड़ी है, कोई टेंशन नहीं, बना लो आराम से। ये हैं लीकेज चैनल्स, ये है लीकेज चैनल भैया, कोई टेंशन नहीं, बनाओ आराम से, कोई कहीं भागना थोड़ी है यार, पर एक एक कंसेप्ट तो क्लियर होना चाहिए, है ना। करंट वरंट का बहुत फंडा था, लोचा था। इससे लीकी चैनल से तो हमेशा ही Na plus अंदर आते हैं और K plus बाहर जाते हैं। Same condition with this, Na plus अंदर आया, K plus बाहर गया। लीकी चैनल तो हमेशा ही ओपन रहते हैं, पर इनका क्या हुआ वो अब आपको समझना है। देखो, जब इंपल्स यहां से यहां की ओर पहुंच गई तो क्या हुआ वो अब आपको देखना है। देखो जैसे ही ये कहानी हुई, अच्छा यहाँ पे मैंने वोल्टेज गेटेड चैनल नहीं बनाया अभी, ए, वोल्टेज गेटेड बोल रही हूँ, पंप, सोडियम पोटेशियम पंप नहीं बनाया, लिख भी देती हूँ, दिस इज द पंप। कौन सा पंप, कौन सा पंप, सोडियम पोटेशियम पंप। अब कहानी ध्यान से सुनना। जब इंपल्स ए से बी में आ गई तो बी का क्या हुआ, ध्यान से देखेंगे। होता क्या है कि जैसे इंपल्स इसमें आई वैसे ही यहां पर पोटेंशियल माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से क्या हो गया, प्लस थर्टी मिली वोल्ट। ठीक, तो यहां पर अभी यहां, यहां पर पोटेंशियल कैसा हुआ था, यहां पर ध्यान से देखना, यहां पर पोटेंशियल क्या है, माइनस थर्टी से प्लस थर्टी, यहां माइनस सेवेंटी से प्लस थर्टी। फिर हमने जब इंपल्स बी में भेज दी तो बी में क्या हुआ, माइनस सेवेंटी से प्लस थर्टी यहाँ हुआ। तो यहाँ पर क्या हुआ, जब इंपल्स यहाँ पहुंचती है तो क्या होता है, होता यह है कि ये सोडियम गेट जो होता है ये क्लोज हो जाता है। लिख दो यहाँ पर, यहाँ पर लिख देती हूं मैं कि जब इंपल्स ए से बी में पहुंच जाती है तो आपको पता होना चाहिए, नहीं यहाँ पैरो बना दूंगी तो आपको लगेगा ट्रांसफर हो रहा है ना दूसरे तरीके से, तो ये क्लोज हो गया। तो यहां पर क्या हुआ बच्चों, Na plus voltage channel closed. ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सफाई से लिखती हूँ, तुम लोग भी सोचते होगे ना मैं कैसे लिखती हूँ यार सही में। Na plus voltage channel, actually क्या है ना यहाँ जगह नहीं मिलती मुझे, पर मजा आता है। चलो, वोल्टेज गेटेड चैनल बंद हो गया, बंद हो गया। अगर बंद हो गया, अगर बंद हो गया, समझो बात को, अगर बंद हो गया तो Na plus अब अंदर नहीं आ सकते। लीकी चैनल को छोड़ो, Na plus अब अंदर नहीं आ सकते। साथ ही साथ, साथ ही साथ अब आपको एक और चीज समझनी है, K plus voltage gated channel open हो गया। आपने Na plus को बंद कर दिया, साथ में K plus voltage gated channel को खोल दिया, K plus voltage channel को खोल दिया।
ओपन, ठीक, वोल्टेज चैनल को ओपन कर दिया। समझ गए आप इतनी बात मेरी, जो आप, जो मैं बोल रही हूँ वो आपको समझ में आया क्या बोल रही हूँ मैं? कि जब पोटें-, जो इम्पल्स थी जब वो ए से बी में आई, ध्यान समझना, जब इम्पल्स ए से बी में आई तो ए का क्या हाल हुआ? तो हुआ ये कि Na plus बंद हो गया। Na plus क्या हो गया? बंद हो गया, ठीक। Na plus क्या हो गया भैया? बंद हो गया, ठीक। Na plus बंद हो गया तो Na plus अंदर आना बंद हो गए। जब Na plus अंदर आना बंद हो गए तो बाहर अंदर Na plus की कमी, पॉजिटिव आयंस की कमी होने लगी। साथ ही साथ, साथ ही साथ हमने K plus और खोल दिया तो K plus जो थे वो बाहर जाने लगे। K plus जो थे वो क्या होने लगे बच्चों? बाहर जाने लगे। आ रही है बात समझ में? K plus क्या हो गए? बाहर जाने लगे, तो मतलब और ज्यादा नेगेटिविटी हुई। समझ में आई बात? अब क्या हुआ वो ध्यान से सुनो मेरी बात। अब मेरे बच्चों तुम्हारे मन में ये सवाल आ रहा है, क्या वो ये सवाल है कि ये पंप जो अभी क्लोज करके मैडम आप बिठा रखी हो ये कब ओपन होगा? अभी तो आपने हमको ये बताया <clears throat> कि जब हम ए से बी की ओर इंपल्स को भेजते हैं, एक चीज और यहीं पे बता ही देती हूँ, जब हम ए से बी की ओर इंपल्स को भेज रहे हैं, बी से सी की ओर भेज रहे हैं, तो ऐसे वेव जैसा चल रहा है। तो इसको पता हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, जब ए से बी, बी से सी की ओर जाए तो इसे हम कहते हैं वेव ऑफ depolarisation. क्या कहते हैं हम लोग इसको? हम इसे कहते हैं वेव ऑफ depolarisation. इसका मतलब ये है कि भैया वेव है, ठीक है, जैसे ऐसे चलती है ना, ऐसे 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 हवा, तो यहाँ पर भी तो वही हो रहा है, ए से बी में हवा, बी से सी में हवा, इस तरीके से चलती है। अब वेव कैसे हो रही है, वेव कैसे चलती है, ऐसा आपने देखो ना, ऐसे ऐसे वेव चलती है, ऐसे ऐसे, मतलब इमेजिन करिए, ऐसे ही तो करते हैं अपन लोग। तो अगर माइलिन शीथ में मैं बात करूं, माइलिन शीथ वाले न्यूरॉन्स की बात करूं, तो मैंने आपको सिखाया था ना कि वहां पर आयन का एक्सचेंज हमेशा कहाँ होता है, नोड्स ऑफ रैनवियर में होता है। तो वहां पर ऐसा ही एक्सचेंज होगा, यहाँ से गए तो यहाँ एक्सचेंज किया, फिर ऐसा एक्सचेंज किया तो साल्टेटरी एक्सचेंज होगा, जहां पर नोड्स ऑफ रैनवियर होगा, जहां पर माइलिन शीथ नहीं होगी, पढ़ाया था आपको लास्ट क्लास में। और जिसमें माइलिन शीथ हो, जिसमें माइलिन शीथ होती है उसमें साल्टेटरी एक्सचेंज, और जिसमें माइलिन शीथ नहीं होती है, जिसमें ये जो मैं पढ़ा रही हूँ ना इस तरीके का लगातार all across the axon membrane. आगे बढ़ते हैं, देखो वेव ऑफ depolarisation के बाद, हाँ मैम, तो आप हमको ये बताइए कि minus thirty, minus thirty plus thirty milli volt से अब हम लोग मेम्ब्रेन को, ध्यान समझना, हमने एक तो सोडियम गेट बंद कर दिया, वोल्टेज गेट, जिससे सोडियम आयन अब अंदर नहीं आ पा रहे, तो मेम्ब्रेन धीरे धीरे नेगेटिव होने लगी, ठीक है। मेम्ब्रेन हो गई धीरे से माइनस थर्टी मिली वोल्ट, धीरे से माइनस फोर्टी फाइव मिली वोल्ट, ठीक है, ध्यान समझना। और साथ ही साथ आपने क्या किया, ध्यान समझना, ध्यान से आप, धीरे आपने क्या किया, के प्लस गेट भी खोल दिया, जिससे के प्लस भी जो है तो बाहर जाने लगे और आपकी मेम्ब्रेन पोटेंशियल हो गया माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, ठीक है। अब ध्यान देना मेरी बात को, जब माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट हो गया तो मेम्ब्रेन अंदर कैसी हो गई, नेगेटिव, और बाहर कैसी हो गई, पॉजिटिव। पर अगर ऐसी कंडीशन चलती रहे, ध्यान समझना, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पूरा लिख देती हूँ सीधे, प्लस थर्टी से आप क्या हो गए हो बच्चों, आप हो गए माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, ठीक। जैसे ही आप माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पर आओगे तो आपको मैं फिर से उन वादियों की सैर कराना चाहती हूँ जिसमें मैंने आपको समझाया, शायद पीछे लिखा हुआ है, जिसमें मैंने आपको सिखाया था कि स्टार्टिंग में मेम्ब्रेन कैसी होती है, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट। पर अगर आप ध्यान से देखो कि माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट अगर अंदर पोटेंशियल है तो आपके K प्लस और Na प्लस दोनों गेट बंद होने चाहिए। पर क्या यहाँ ऐसा हो रहा है? माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट होने के बावजूद K प्लस खुला हुआ है। पर आपको यहाँ पर एक और चीज समझनी है बच्चों, ये जैसे ही माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट आएगा ना, जैसे ही माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट आएगा, लीकेज चैनल चालू है, चालू है, चालू है, तो भैया आयन का कॉम्पनसेशन बहुत जरूरी है, तो वहां पर ये तुरंत ओपन हो जाएंगे पंप। पंप जैसे ही ओपन होगा तो जो भी अंदर Na प्लस पहले से भर रखा था अपन, आप अंदर, अब तो आपने Na प्लस वोल्टेज गेट बंद कर दिया है, तो अब Na प्लस तो आप अंदर नहीं ला सकते, पर पहले से तो भरा था। तो हमको क्या करना है कि अब क्या करना है कि तीन Na प्लस फिर से बाहर भेजने हैं और दो के प्लस अंदर लेने हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि वोल्टेज जो आपका ये पंप है सोडियम पोटेशियम पंप, ये कितने वोल्टेज पे ओपन होगा, जब आप एग्जैक्टली माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पर पहुंच जाओगे, डन, तब ये ओपन हो जाएगा और आयन का बैलेंस करना शुरू करेगा, जो मैंने पहले सिखाया था। अगली कहानी, तो मैडम ये के प्लस कब बंद होगा? हमको तो आप ये बताइए कि के प्लस कब बंद होगा। अब यहां पर मैं आपको एक बहुत ही अच्छी चीज सिखाने वाली हूं जो आपको समझना है। अब K प्लस जो है वो धीरे, K प्लस में मैंने आपको एक कहानी समझाई भी थी कि K प्लस जो है ना बहुत ही पापी पुरुष है। एक तो ये ओपन होता ही नहीं है, ओपन कब हुआ? जब डीपोलराइज रिपोलराइजेशन होना था तब ये ओपन हुए, ओपन हुए, बंद होने का नाम ही लेने नहीं ले रहे। तो धीरे धीरे करके क्या होगा कि आए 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 धीरे धीरे करके क्या होगा कि ये जो K प्लस है, more and more and more K plus धीरे धीरे बाहर जाने लगेंगे। जब और ज्यादा K प्लस बाहर जाने लगेंगे तो आपकी मेम्ब्रेन और अंदर नेगेटिव हो जाएगी। इससे कितना पोटेंशियल पहुंच जाएगा, माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट। ये जो माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट है, ठीक है, ये माइनस नाइन्टी मिली वोल्ट पे जैसे ही अंदर का मेम्ब्रेन पोटेंशियल पहुंचा, इस कंडीशन को आप कहते हैं हाइपर पोलराइज्ड स्टेट। मैं आपको ये एनसीईआरटी में नहीं दिया, पर मैं आपको बताऊंगी कि K प्लस बंद कब होता है, गेट ये वाला, इसे आप कहते हैं हाइपर पोलराइज्ड स्टेट। अब ये तो गड़बड़ स्टेट है भैया, हाइपर पोलराइज्ड स्टेट जैसे ही हुई, K plus voltage gated channel closed. समझ में आई बात? K plus voltage gated channel क्या हो जाते हैं बच्चों, क्लोज्ड। फिर से समझो क्या बोल रही हूं मैं। यहां पर वेव सबसे पहले क्या हुआ, हमने एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया, नर्व इंपल्स जनरेट की। जब हमने नर्व इंपल्स जनरेट की तो हमने ये देखा कि माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट अंदर था पोटेंशियल, नेगेटिव थी मेम्ब्रेन, और K plus N A plus दोनों वोल्टेज गेटेड चैनल बंद थे, लीकेज चैनल ओपन थे और पंप भी ओपन था ताकि लीकेज चैनल से कोई भी आयन इम्बैलेंस ना हो, क्योंकि वो सोडियम अंदर लेते ही जाएगा, पोटेशियम बाहर फेंकते जाएगा, तो बाहर पोटेशियम ज़्यादा हो जाएगा, अंदर सोडियम ज़्यादा हो जाएगा। तो उसके बैलेंस करने के लिए हम लोगों ने पंप का इस्तेमाल किया कि ना तो अंदर ज़्यादा सोडियम हो और ना ही बाहर ज़्यादा पोटेशियम हो, तो हम पोटेशियम को थोड़ा थोड़ा अंदर भी लाते रहते हैं। अगली बात, जब हमने depolarisation किया तो पंप को क्लोज किया, लीकी चैनल चलते रहे और पोटेश depolarisation में K plus voltage gated channel बंद रहता है depolarisation में, और Na plus को खोल दिया। जब Na plus को खोल दिया तो Na plus धड़ा धड़ धड़ा धड़ धड़ा धड़ धड़ा धड़ अंदर आने लगे, तो अंदर का मेम्ब्रेन पोटेंशियल माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से प्लस थर्टी मिली वोल्ट हो गया, ठीक, और आपका एक्शन जनरेट हुआ। This is called as generation of action potential. समझ में आई बात? समझ में आ गई बात? ठीक। तो जैसे ही depolarisation, रिपोलराइज्ड स्टेट में जब माइनस सेवन स्टार्टिंग में बिल्कुल जब आप माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट थे तब ये दोनों चैनल क्लोज थे। ये ओपन कब हुए? एक एक ही ओपन होगा वो भी। सोडियम कब ओपन हुआ? depolarisation में, और आप सोडियम को अंदर आने लगे, ठीक। उसके बाद हमने इंपल्स को ए से बी में भेज दिया as a wave, that is what is called as wave of depolarisation, ठीक है। हमने डीपोलराइज्ड एक्टिव होने की स्टेट जो है दूसरे को दे दी। अब हम रिपोलराइज्ड होंगे, वापस उसी स्टेट पे आएंगे, पर यहां पर कहानी थोड़ी अलग हो जाएगी। यहां पर अब हम सोडियम गेट को बंद करेंगे। सोडियम गेट को बंद करेंगे तो जो बाहर से अंदर की ओर सोडियम आ रहे थे वो अब नहीं आएंगे। अगर वो नहीं आएंगे तो अंदर मेम्ब्रेन धीरे धीरे नेगेटिव होने लगेगी, माइनस प्लस थर्टी से होगी, फिर उसके बाद धीरे धीरे फिर माइनस थर्टी हो, प्लस थर्टी से minus thirty, minus forty five, और आखिरकार ऐसी कंडीशन होगी कि माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट अचीव हो जाएगा। अब ये अचीव होने के दो कारण और भी हैं। पहला अचीव होने का कारण सोडियम गेट का बंद होना और पोटेशियम का ओपन होना। अब पोटेशियम जो है वो हमेशा बाहर से अंदर से बाहर की ओर जाता है, तो एक तो आपने सोडियम बंद कर दिया तो पॉजिटिव आयन अंदर नहीं आ पा रहे, ऊपर से आपने सोडियम गेट खोल, ए, आपने सोडियम गेट को बंद कर दिया तो सोडियम गेट अंदर नहीं हो रहा है, और पोटेशियम गेट को खोल दिया तो पोटेशियम गेट, पोटेशियम और बाहर जा जा रहा है, क्योंकि सोडियम का मूवमेंट हमेशा बाहर से अंदर की ओर, पोटेशियम का मूवमेंट अंदर से बाहर की ओर। तो आप बाहर से अंदर की ओर कोई आप पॉजिटिव आयन तो ला नहीं रहे हो, एक तो अंदर से बाहर की ओर और पॉजिटिव फेंके जा रहे हो, तो धीरे धीरे आपकी मेम्ब्रेन प्लस थर्टी से माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट हो जाती है। जैसे ही माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट आप आए, आपने स्टार्टिंग वाली कंडीशन अचीव कर ली, पर एक्शन पोटेंशियल जनरेशन की कंडीशन और इस कंडीशन में फर्क है। जब आप इंपल्स जनरेट कर रहे थे तो वहां के प्लस बंद था, यहाँ पर के प्लस खुला हुआ है, ठीक है। और जैसे ही सेवेंटी मिली वोल्ट अचीव हुआ तो अब क्या होगा भैया, नेगेटिव ज्यादा ना हो जाए, तो इसलिए क्या हुआ कि हमने पंप को ऑपरेट करना शुरू किया। माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट में पंप शुरू हो जाता है, एक्टिव हो जाता है, और उसने धड़ाधड़ आयन को बैलेंस करना शुरू किया। कैसे किया, तीन बाहर करेगा सोडियम और दो अंदर करेगा पोटेशियम। अब पर ये जो है ना बहुत ज्यादा पापी है, ठीक है, इनको ओपन करना, एक तो रिपोलराइजेशन में तो आके ओपन हुए हैं और ऊपर से बंद होने का नाम नहीं ले रहे। जब ये बंद नहीं होंगे तो धीरे धीरे करके बहुत सारे पॉजिटिव आयन बाहर जाने लगेंगे, पोटेशियम बाहर जाने लगेगा, तो मेम्ब्रेन और नेगेटिव हो जाएगी अंदर। मेम्ब्रेन माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट से माइनस नाइनटी मिली वोल्ट पर आ गई, तो ये पोलराइज्ड स्टेट थोड़ी है, ये तो हाइपर पोलराइजेशन है, कुछ ज्यादा ही पोलराइज्ड हो गई, माइनस नाइनटी मिली वोल्ट। अब माइनस नाइनटी मिली वोल्ट जैसे ही हुआ, माइनस नाइनटी मिली वोल्ट जैसे ही हुआ, वैसे ही पोटेशियम गेट जो होंगे वो क्लोज हो जाएंगे। जैसे ही पोटेशियम गेट, ध्यान समझना, जैसे ही माइनस नाइनटी मिली वोल्ट हुआ, वह एट लिख देती हूं यहां पर, एट माइनस नाइनटी मिली वोल्ट, वैसे ही पोटेशियम बाहर जाना बंद हो जाएगा और आपकी मेम्ब्रेन जो है वो फिर से क्या अचीव कर लेगी, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, और आप फिर से वैसे ही हो गए स्टार्टिंग वाले। और इस कंडीशन को मेरे लाल, मेरे बच्चों, मेरे हरे पीले नीले गुलाबी, इसे कहते हैं रिपोलराइजेशन। ठीक है, तो आपको समझ में आया कि के प्लस गेट कब बंद हुआ, है ना। पापी पापों का अंत तो सबका होना है, फिर तो तुम तो के प्लस वोल्टेज गेटेड चैनल हो। समझ गए आप लोग मेरी बात? ठीक है, डन हो गया। ठीक, so this is all about the repolarization, polarization, depolarization and repolarization. ठीक है, समझ गए ना आप लोग इतनी बात। आओ अब थोड़ा सा तुम लोगों को ये भी कहानी मेरे बच्चे समझ गए अच्छे से। अब मैं आप लोगों को ग्राफ्स थोड़े से समझाती हूँ। ग्राफ्स अगर तुमने समझ लिया तो ये मान लेना जीवन सफल हो गया है तुम्हारा, ठीक है। आओ बेटा देखो, हम मैं अब आपको एक ग्राफ दिखाती हूँ, ठीक है। सबसे पहले I am going to draw, draw नहीं करूंगी क्योंकि समझा तो दिया, ड्रॉ भी करवाओगे क्या मुझसे यार, ड्रॉ मत करवाओ। देखो मैं तुमको एक ग्राफ समझाती हूँ, ध्यान से देखना, ठीक है। चलो देखो, ये एक ग्राफ है। इस ग्राफ से आपको, मैं रेड कलर से लिखती हूँ ताकि मेरा कलर आपको समझ में आए। देखो इस ग्राफ से आपको बहुत सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। देखो माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट था starting resting stage, resting stage पर resting membrane potential, resting membrane जब थी, जिसको हम पोलराइज स्टेट कहते हैं, वो कि, किस में था, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, ठीक है। अब इसे क्या मिला, स्टिमुलस, ठीक है, स्टिमुलस, ठीक है। माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पर, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पर आप कौन सी कंडीशन पे हो, पोलराइज्ड कंडीशन में। सारी चीजें लिखते जाती हूं मैं। आप कौन सी कंडीशन में हो, पोलराइज्ड कंडीशन में। क्या क्या खुला होगा, लीकेज चैनल ओपन, ठीक है, मैं ऐसे राइट लगा देती हूं, पंप ओपन, ठीक, और क्या ओपन मेरे लाल, और वोल्टेज गेटेड चैनल, वीजी लिख देती हूं, वोल्टेज गेटेड चैनल क्लोज्ड। ये हुआ पोलराइज्ड कंडीशन में। स्टिमुलस मिला, स्टिमुलस आया तो आप क्या हो गए, डीपोलराइज्ड। इस कंडीशन में क्या हो गया है, बोलेंगे मेरे साथ, बोलेंगे क्या हुआ था, याद करिए। इसमें Na plus channel open, Na plus channel open, अभी लीकी वीकी कह रहा हूं क्योंकि लीकी तो हमेशा ही ओपन रहता है, ठीक है। तो Na plus channel open हुआ तो Na plus अंदर आने लगे, डन हो गया। अब यहां पर जब Na plus अंदर आने लगे तो सबसे पहले एक्शन शुरू हुआ भैया, पोटेंशियल चेंज होने लगा, माइनस सेवेंटी से प्लस थर्टी पहुंच गए आप। कहां पहुंच गए आप मेरे लाल, आप पहुंच गए प्लस थर्टी मिली वोल्ट। तो एक्शन जनरेट हुआ ना, इसको एक्शन पोटेंशियल या क्या कह सकते हैं हम लोग, generation of nerve impulses. Done. अब डन हो गया। अब हमने क्या किया, हमने सिग्नल किसको दे दिया भैया, ए से बी को दे दिया, बी वाले पार्ट को। अब बी वाला पार्ट, ए वाला पार्ट रोने लगा और वो वापस से पोलराइज्ड हो गया। तो अब इसको हम रिपोलराइजेशन कहते हैं। रिपोलराइजेशन में क्या किया था आपने, सबसे पहले मुझे बताइए। आपने Na plus close किया, ठीक है, और K प्लस ओपन किया। जब Na प्लस को क्लोज किया तो Na प्लस अंदर नहीं आ पाए, ऊपर से K प्लस और ओपन कर लिया तो K का मूवमेंट तो हमेशा अंदर से बाहर की ओर होता है, तो K प्लस और जाने लगे, तो मेम्ब्रेन अंदर से नेगेटिव होना स्टार्ट हुई। पर अगर ये बहुत देर तक लेट खुले होंगे तो मेम्ब्रेन अंदर से बहुत ही ज्यादा नेगेटिव हो जाएगी। मेम्ब्रेन क्या हो जाएगी? ओवर नेगेटिव, ठीक। और मेम्ब्रेन जब नेगेटिव थी तो पोलराइज्ड कंडीशन थी, जब ओवर नेगेटिव हो गई तो हाइपर पोलराइज्ड कंडीशन हो गई। डन। अब यहाँ पर पोटेंशियल कितना था, यहाँ पर पोटेंशियल कितना हो गया, पहले माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट था और धीरे धीरे क्या होने लगा, यहाँ पर माइनस नाइनटी मिली वोल्ट हो गया। पर वापस से आप कौन सी स्टेज पे आ जाओगे, रेस्टिंग स्टेज पर, और आपका पोटेंशियल कितना हो जाएगा, माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट, और आप वापस से स्टार्टिंग की कंडीशन को अचीव कर लोगे बेटा। सो, ये हुए stages of generation and conduction of nerve impulses, that's it. इतनी सी तो कहानी थी। थ्योरी देख लो एक बार ताकि फिर चेचे ना हो। आओ आ जाओ आ जाओ। देखो ये हमको पता है न्यूरॉन्स और एक्साइटेबल सेल्स इस तरीके, देखो दोनों में फर्क देखो, कौन धीरे जा रहा है, इसमें कोई माइलिन शीथ नहीं है, ध्यान से देखना है ना, इसमें कोई माइलिन शीथ नहीं तो धीरे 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 चल रहा है। इसको देखो तुम्हारी पल के नहीं झपक पाएँगी, इतने जोर से चला गया। तो आपने देखा कि जिसके ऊपर माइलिन शीथ होती है, माइलिन शीथ कंटिन्यू तो होती नहीं है, तो इंपल्स जो होती है वो कैसे ट्रांसफर होती है, यहाँ पे होगी फिर यहाँ से यहाँ होगी, तो कूद कूद के। जबकि इनके साथ प्रॉब्लम यह है कि धीरे धीरे all along across the membrane. यहाँ देखो ये धीरे धीरे जा रही है, वो बहुत जा रही है तेजी से, ठीक है। आगे बढ़े हम लोग, देखो अब आ जाओ पोलराइजेशन, depolarisation, रिपोलराइजेशन। चलो polarise state, potential difference present across the membrane of nerve cell negative inside, पर कितना नेगेटिव इनसाइड, माइनस सेवेंटी। इसे हम क्या कहते हैं, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल, ठीक है। ये मैंने आपको समझा दिया, आगे बढ़ती हूँ। पोलराइज स्टेट में रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल को कौन मेंटेन करता है, बाय सोडियम पोटेशियम पंप, क्योंकि लीकेज चैनल तो ओपन ही रहते हैं। ऐसे अगर होता रहा तो सोडियम भरता जाएगा भरता जाएगा भरता जाएगा, तो फिर रेस्ट क्यों रहा, माइनस नेगेटिव थोड़ी रहेगी मेम्ब्रेन। इसलिए हम उसको मेंटेन करने के लिए क्या ऑपरेट करते हैं, सोडियम पोटेशियम पंप। तीन सोडियम बाहर जाता है, दो पोटेशियम अंदर आता है by the usage of one ATP. Carrier proteins are located on the cell surface. ये सब जो वो हैं आपके जो भी चैनल्स हैं वो सब क्या हैं, कैरियर प्रोटीन्स ही हैं। Removal of three sodium ion from the axon with the uptake of two potassium ion takes place, ये पंप का काम है। आगे बढ़ते हैं, potassium have ion have more membrane permeability than sodium ion. समझ में आई बात? अगर मान लो तीन में सोडियम ले ली तो उससे ज्यादा पोटेशियम जाने लगता है, तो मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी ज्यादा तो जल्दी मूव करता है। So potassium ion is more and sodium gain is less और नेग्लिजिबल। क्या समझे, क्या समझे आप? अगर तुम्हें ये लगता है हाँ मैडम तीन सोडियम आयन ले रहे हैं, दो पोटेशियम दे रहे हैं, तो अल्टीमेटली सोडियम में तो ज़्यादा ले रहे हैं। अब यहाँ पर समझना बैलेंस पंप कैसे करता है, चाहे तो तीन तीन कर सकता था, पर ऐसा हुआ नहीं। देखो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल हमेशा यहाँ पर नेगेटिव था, ठीक। हमारे पास क्या आया, एक बेचारा पंप आया, ठीक है। इस पंप ने क्या किया, ध्यान समझते जाना, इस पंप ने क्या किया है, देखो इस पंप ने क्या किया बच्चों, इस पंप ने तीन सोडियम आयन को अंदर लिया और दो पोटेशियम आयन को बाहर निकाला, ठीक। ऐसा इसने क्यों किया? ताकि मेम्ब्रेन हमेशा अंदर नेगेटिव बनी रहे। पर मैडम हम अंदर पॉजिटिव ले तो रहे हैं, तो मेम्ब्रेन अंदर पॉजिटिव क्यों नहीं हो रही है? इसलिए नहीं हो रही है कि पोटेशियम का मूवमेंट बहुत तेज होता है, सोडियम का मूवमेंट होने के बावजूद उसे हम नेग्लिजिबल मानते हैं, इसीलिए मेम्ब्रेन हमेशा नेगेटिव होती है। समझ गए? समझे ना? ये देखो लिखा भी हुआ है, potassium ion is more and sodium ion is gain is less और नेग्लिजिबल। समझ गए? क्योंकि पोटेशियम जल्दी जल्दी बाहर जाने लगता है, जाता रहता है, और सोडियम आयन आते भी हैं पर बहुत स्लोली आते हैं, इसलिए मेम्ब्रेन हमेशा नेगेटिव बनी रहती है, ठीक है। ओके, जब पंप को क्लोज कर देते हैं तब स्पीड से आता है वोल्टेज गेटेड चैनल से सोडियम, तब मेम्ब्रेन पॉजिटिव हो जाती है। This this leads to net loss of positive ion from the axon. देखो यही लिख रहा है, जिसकी वजह से एक तो पॉजिटिव आयन तुम धीरे धीरे ले रहे हो, ऊपर से लॉस जरा तेजी से कर रहे हो, तो जिसकी वजह से मैं नेट अगर मैं बात करूं चार्ज की, तो एक्सॉन के अंदर नेगेटिव चार्ज होने लगता है इनसाइड, और बाहर की ओर पॉजिटिव चार्ज होने लगता है, ठीक है। ये देखो लिखा भी हुआ है। आगे बढ़ते हैं, नेगेटिविटी और क्यों होती है? Many organic anions also contribute the negativity. पहला नेगेटिविटी कंट्रीब्यूशन कौन देता है? Movement of K plus ion is more than the gain of sodium ion, जिसकी वजह से मेम्ब्रेन नेगेटिव हो रही है। दूसरा कारण क्योंकि एनायंस वहां पे ज्यादा होते हैं इसलिए हो रही है। In the resting potential axon membrane is comparatively less और impermeable to sodium ion and permeable to K plus ion, ठीक है। समझ में आ गई बात? यहाँ पर यह भी चीज याद रखना कि रेस्ट में मेम्ब्रेन सोडियम को बहुत ही कम धीरे धीरे ट्रांसपोर्ट करती, धीरे धीरे, ठीक है। So K plus ion goes outside, इसीलिए हमेशा के प्लस जल्दी जल्दी जाता रहता है। आगे बढ़ते हैं। Once the event of depolarization occur, the nerve impulses will start moving और मिलेगा एक्शन पोटेंशियल और nerve impulses generated by the change in sodium ion channel से। तो मैंने बताया सोडियम आयन चैनल ओपन हो जाएंगे, इन्हें हम वोल्टेज गेटेड चैनल कहते हैं। ये तब ओपन होते हैं जब वोल्टेज में कोई चेंज होता है। A potential is generated, so opening of sodium gates. जैसे ही हमको सिग्नल मिला, पोटेंशियल मिला, हमने अपने सोडियम आयन गेट ओपन होने करने लगे और धीरे धीरे जल्दी जल्दी पॉजिटिव आयंस सोडियम आयन अंदर आने लगे। और आपकी जो मेम्ब्रेन है वही क्या हुई बताओ, माइनस सेवेंटी से प्लस थर्टी प्लस फोर्टी फाइव तक हो सकती है, पर आपकी एनसीईआरटी में प्लस थर्टी ही दिया हुआ है। आगे this potential is called as action potential. The rise in stimulus, ध्यान समझना, ठीक है, यहाँ पर डीपोलराइज्ड स्टेट होगा, ठीक है। ये सारी जो कहानी है ना, ये पूरी यहाँ से यहाँ से यहाँ से होगा डीपोलराइज्ड स्टेट, ठीक है। पोलराइज लिखा है पर आपको पता होना चाहिए, ठीक। आगे बात करें, ओके, यहाँ थे, कहाँ थे, potential is called as action potential. ये डीपोलराइज है ना, यहाँ लिखा है ऊपर पोलराइज, पर it is a depolarised state. Rise in stimulus induce permeability Na plus extremely short lived. एक सेकेंड, हाँ, a potential is called as action potential, ठीक, अंदर पॉजिटिव बाहर negative. Rise in stimulus induce permeability to Na plus is extremely short lived, बहुत ही कम समय के लिए होता है, and quickly followed by the K plus. आगे बढ़ते हैं, after a fraction of second the sodium ion gate closed. Sodium ion close हो गया मतलब क्या आ रहा है, रिपोलराइजेशन, ये सही लिखा है यहाँ पे, ठीक। Within a fraction of second K plus diffuses outside and membrane restores the resting potential of the membrane at the site of excitation, the fiber become more responsive for the stimulation. मैंने जो समझा है वो ध्यान रखना, ठीक है। Since the potassium is positively charged and is exist make the inside cell, uh, cell है ये cell more negative. क्या समझा आपने? सोडियम, सोडियम तो पहले आपने सोडियम आयन बंद कर दिया इसलिए सोडियम आयन अंदर नहीं आ रहा है, ऊपर से पोटेशियम आयन खोल दिया, पोटेशियम आयन की परमिबिलिटी तो बहुत ही ज़्यादा होती है तो जल्दी जल्दी मूव करने लगता है, तो बताया था मैंने आपको, जिसकी वजह से मेम्ब्रेन बहुत ज़्यादा नेगेटिव होने लगती है। बहुत समय तक खुले रहे तो क्या हो जाता है, हाइपरपोलराइजेशन, जिसकी वजह से माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पहुंच गया प्लस थर्टी से, ठीक है। Nerve impulses travel as action potential which passes along the wave of depolarisation. NCERT की लाइन है बेटा, है ना, एनसीईआरटी की लाइन, ठीक है। तो एक से जगह दूसरी जगह, ये एक्शन पोटेंशियल दूसरी जगह जाता है and this is called as wave of depolarisation, ठीक है। तो ये कहानी अब हम समझ गए। यहाँ पर ध्यान से देखना, ये जो टेबल है ये तुम्हें एक्सप्लेन करेगा ईच एंड एवरीथिंग। देखो सबसे पहले पोलराइजेशन में हम क्या-क्या ओपन रखते हैं, कॉपी में लिख लो लल्ला, है ना, नहीं समझ में आएगा फिर मुझे मत बोलना। Sodium potassium pump open to the balance, passive diffusion, passive diffusion पता है क्या है? पैसिव डिफ्यूजन मतलब लीकी चैनल्स, पैसिव डिफ्यूजन मतलब लीकी चैनल जो खुले ही रहते हैं, ठीक है। Na plus voltage gated channel close, K plus voltage gated channel close. Membrane का इनसाइड कैसा है, नेगेटिव। ये सब होने के बाद depolarisation में पंप को क्लोज करते हैं हम, पैसिव डिफ्यूजन तो चलता है, पैसिव डिफ्यूजन देखो सब में चल रहा है, लीक, लीकेज तो इस पे लीकेज, लीकी चैनल मतलब ये है कि हम एवरीथिंग जो भी चल रहा है वो सब डिफ्यूजन है, बस चैनल के थ्रू हो रहा है, ठीक। Na plus को आपने यहाँ पर खोल दिया, K plus अभी भी बंद है, मेम्ब्रेन अंदर कैसी हो गई, पॉजिटिव। रिपोलराइजेशन में क्या हुआ कि अब रिपोलराइजेशन में प्लस थर्टी से आप माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट पहुंच गए। क्यों पहुंच गए? क्योंकि आपने Na plus voltage gated channel को बंद कर दिया, जिससे Na plus अंदर नहीं आ पा रहा है, और K plus voltage gated channel को आपने ओपन कर दिया, जिससे K plus बहुत जल्दी जल्दी बाहर की ओर मूव कर रहे हैं। तो एक तो आप पॉजिटिव अंदर ला नहीं रहे, ऊपर से पॉजिटिव बाहर निकाले रहे हो, तो मेम्ब्रेन धीरे धीरे नेगेटिव होते जा रही है। मेम्ब्रेन धीरे धीरे नेगेटिव हुई मतलब प्लस थर्टी से माइनस सेवेंटी पहुंच गई। जैसे ही माइनस सेवेंटी पहुंची वैसे ही आपका पंप शुरू हो जाएगा, लीकी चैनल तो चल ही रहते।
अब मेम्ब्रेन रिपोलराइजेशन में अंदर क्या होती है, नेगेटिव। सोडियम गेट जो है तब बंद रहते हैं, एक टाइम ऐसा आता है पंप खुल जाता है, पैसिव डिफ्यूजन चल ही रहा है, पर ये बंद होने का नाम ही नहीं ले रहे। जब ये बंद होने का नाम नहीं ले रहे हैं तो के प्लस तो जल्दी जल्दी मूव करता है क्योंकि परमिबिलिटी इसकी ज़्यादा है, तो जल्दी जल्दी बाहर जाएगा। तो जैसे ही आपकी मेम्ब्रेन धीरे धीरे क्या होती है पता है, अचीव कर लेती माइनस सेवेंटी से माइनस नाइनटी मिली वोल्ट, ये बहुत ज़्यादा पोलराइज्ड कंडीशन है। पोलराइज समझते हो ना, बहुत ज़्यादा रेस्ट में चलेगी, पर ये बहुत एक्सट्रीम कंडीशन है, बहुत देर तक नहीं रह सकती। तो धीरे से के प्लस का आयन गेट, वोल्टेज गेटेड चैनल बंद होगा और वापस से जो मेम्ब्रेन है वो माइनस नाइनटी मिली वोल्ट से माइनस सेवेंटी मिली वोल्ट आ जाएगी और फिर से पोलराइज्ड कंडीशन में अचीव हो जाएगा। तो जब हमने स्टार्टिंग वाली इमेज देखी थी तो हमने पोलराइज्ड कंडीशन की इमेज देखी थी, ठीक है। तो polarised condition hyper polarised condition से कैसे अचीव करवा करी जाती है ये भी तुम्हें समझ में आया कि नहीं आया, बोलो मेरी बात, ठीक है। आई थिंक तुम्हें एक एक लाइन, एक एक शब्द विद द ग्राफ समझ में आया, ठीक है। सो, आज की कहानी जो मुझे थी सुनानी, it is all about the conduction और जनरेशन ऑफ द इम्पल्सेस। मैंने ट्रांसमिशन क्यों नहीं बोला? मैंने ट्रांसमिशन इसलिए नहीं बोला because transmission is a process जिसमें हम सिग्नल को एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में भेजते हैं, जो कि मैं साइनैप्स के बाद बताऊंगी। सो, मैंने आपको बताया there are two types of nerve, myelinated and non myelinated. आज जो कहानी हम पढ़ रहे थे वो नॉन माइलिनेटेड नर्व की थी, पर एक्शन वही होगा। माइलिनेटेड में भैया नोड्स ऑफ रैनवियर में सारे एक्शन होंगे, तो घबराना नहीं है आपको। सो, मैंने आपको एक एक लाइन, एक एक शब्द, बेटा आज रात ये मेरी आखिरी लाइन होगी इस लेक्चर की जो मैं बोल रही हूँ, ध्यान समझना। अब अपनी एनसीईआरटी उठाओ, भगवान का नाम लो और पढ़ते जाओ। जो एक लाइन समझ में नहीं आई तो फिर तुम जो बोलो वो। So this is all about the generation and conduction of nerve impulses. I am not going to talk about the transmission क्योंकि उसे हम साइनैप्स के बाद पढ़ेंगे। और ये टॉपिक जो है ये नर्वस सिस्टम का वन ऑफ द मोस्ट क्या कहते हैं complicated. It is not difficult because it is not, मुझे तो कभी ये डिफिकल्ट लगा ही नहीं है। बहुत ही आसान और बहुत ही बेहतरीन, शानदार, जबरदस्त एक नंबर टॉपिक है। बस एक बार समझने की देर है। बार बार देखो लेक्चर को, मैंने बहुत धीरे धीरे पढ़ाया और स्पीड धीरे कर लो, बिल्कुल जीरो पे ला लो, ठीक है, जीरो पे ला लोगे तो बंद हो जाएगा, पर याद रखो एकदम स्लो करके सुनना, ध्यान से सुनना, समझ में एक एक चीज आएगी, क्योंकि मेरी आदत है कि मैं एक ही चीज को दस बार बताती हूँ जब तक रटना जाए। So this is all about the generation and conduction of the nerve impulses और the action potential. See you in the next session. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much and bye bye.